नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल भाई बहनों, देवी सज्जनों, मेरा नाम है CA Adarsh Joshi और आप लोग देख रहे हैं Ekagrata CA YouTube channel. Come on, make some noise. Am I audible and visible, guys and girls? How's the josh? <coughs> मेरे जरा ज्यादा हो गया। Am I audible and visible? अरे come on, make some noise. Joshi के क्लास में आए ना? हाँ तो जोश, अरे जोश मांगता ना बिड़ू। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है भाइयों बहनों, देवी सज्जनों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मेरा नाम है CA Adarsh Joshi और मैं आप लोगों को अभी तक पढ़ाता था, हाँ जी, लॉ, और अब मैं आपको पढ़ा रहा हूं। अरे बोलो ना, शर्मा क्यों रहे हो? शर्माना नहीं यार, शर्माना छोड़ डाल। हाँ जी, मैं अब आपको पढ़ाने आ गया हूं बिजनेस इकोनॉमिक्स एज वेल। ये हुई ना बात। तो भाइयों बहनों, देवी सज्जनों, I am a chartered accountant by profession and a professor by passion. I have a fabulous and wonderful grip on theory subject, specially law, and मैं अब आपको बिजनेस इकोनॉमिक्स भी पढ़ा रहा हूं। मैं आपको लॉ सिर्फ फाउंडेशन में नहीं, इंटरमीडिएट में भी पढ़ाता हूं। और uh, मैंने कल आप लोगों के साथ एक ब्रीफ आउटलाइन शेयर किया था, कल बेसिक इंट्रोडक्शन हो गया था। हम लोगों ने ये भी देख लिया कि भाई you know economics का मतलब क्या है, और फिर वक्त आ गया था बिजनेस इकोनॉमिक्स में जाने का। लेकिन इससे पहले कि बिजनेस इकोनॉमिक्स में हम जाते, समय समाप्ति की घोषणा हो चुकी है, अब हम ये खेल कल कंटिन्यू करेंगे, ऐसा बोल के मैं आज पे आ गया था। और आज एक नया दिन और एक नई शुरुआत के साथ हम लोग करने वाले हैं आज नए पार्ट की शुरुआत। तो भैया हम लोग कहां पर है अभी? सर हम लोग ये फर्स्ट यूनिट में है सर, ये जो दिख रहा है ना इंट्रोडक्शन, यहां पर है हम लोग। ये जो दो यूनिट्स है दोनों मिलाकर पांच मार्क के क्वेश्चंस आ सकते हैं एग्जाम में, आने ही वाले हैं, वो हम पढ़ रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने जो मैंने चार्ट्स बोले थे बनवाए, जो मैंने मार्क्स ओरिएंटेशन बोला था वो बनाया है, और इसी उम्मीद के साथ मैं चलता हूं आगे। चलो, तो बिजनेस इकोनॉमिक्स में कल हम लोगों ने क्या क्या देखा? हम लोगों ने देखा कि सर बिजनेस क्या होता है, हमने देखे कि हमारे वांट्स कैसे होते हैं, बताना बेटा वांट्स कैसे होते हैं, वांट्स, हाँ वांट्स कैसे होते हैं, वांट्स जल्दी जल्दी बताओ, वांट्स कैसे होते हैं, लिमिटेड अनलिमिटेड, फटाफट, वक्त नहीं है दोस्त मेरे पास। हम्म भैया वक्त नहीं है मेरे पास। वांट्स लिमिटेड होते हैं कि अनलिमिटेड होते हैं? हाँ बोलो जल्दी से। और मींस कैसे होते हैं, मींस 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 लिमिटेड होता है कि अनलिमिटेड होता है? हाँ जी मींस सर, मींस लिमिटेड होता है, रिसोर्सेज लिमिटेड होता है और वांट्स अनलिमिटेड होते हैं। मुझे बताइए what was the work first work of modern economics? उस किताब का नाम क्या है जिसे लोग कहते हैं first work of modern economics? मैं सिर्फ चेक कर रहा हूं कि कल का हमारा नॉलेज है या फ्लैश फ्लैश ड्राइव को फ्लैश मार के आप आए हो। पता चला कि पूरा सर हम तो पूरा वो फॉर्मेट वॉर्मेट मार के यहां पहुंचे। तो भैया फॉर्मेट मार के नहीं चाहिए था मुझे यहाँ पे। हाँ बताइए।
बोलो। हाँ जी, और ये भी बताइए कि ये जो किताब की आप तारीफ कर रहे हो, ये किताब किसने लिखी है, ये कौन बताएगा? Wealth of the nation, very good. और इसको लिखा किसमें, किसने है? हाँ जी, किसने लिखा है? एडम स्मिथ। ये हुई ना बात। अरे भाई साहब, अच्छा मुझे आप बता सकते हैं, मुझे आप बता सकते हैं कितने टाइप्स के गुड्स होते हैं? सर गुड्स कंज्यूमर गुड्स हो सकते हैं, प्रोड्यूसर गुड्स हो सकते हैं, कैपिटल गुड्स हो सकते हैं, प्राइवेट गुड्स हो सकते हैं, पब्लिक गुड्स हो सकते हैं, मेरिट गुड्स हो सकते हैं, नॉन मेरिट गुड्स हो सकते हैं। सिगरेट मेरिट गुड्स है, नॉन मेरिट गुड्स है? सिगरेट, सिगरेट है ना, नशा, हाँ जी, merit goods, non merit goods, जल्दी बोलो। Education merit good, non merit good, very good. Sir मैं अगर मार्केट में जाके किटकैट चॉकलेट परचेस कर रहा हूं, कंज्यूमर गुड है या प्रोड्यूसर गुड है? किटकैट कंज्यूमर गुड है या प्रोड्यूसर गुड है? अरे जल्दी बताओ ना बेटा। सर कंज्यूमर गुड्स है, वेरी गुड। और अगर मैं वुडन लॉक परचेस कर रहा हूं ताकि मैं उसको वुडन चेयर बनाकर बाद में बेच सकूं, तो ये कंज्यूमर गुड है या प्रोड्यूसर गुड है? हाँ जी। प्रिंटिंग प्रेस जो लगती है, जो प्रिंटिंग के लिए काम आती है, बुक प्रिंटिंग, वो प्रिंटिंग प्रेस कौन से टाइप का गुड्स है बेटा? बोलो। कैपिटल गुड्स है। मेरे हाथ में जो मेरा फोन है वो मेरा प्राइवेट गुड्स है। वही अगर मैं एस टी डी पी की बात करूं, जो कॉमन फोन्स की बात करूं, तो वो पब्लिक गुड्स होते हैं। आया ध्यान में? चलो, इसके बाद मैंने आपको और क्या क्या पढ़ाया था। सर हम लोग बिजनेस क्यों करते हैं? हम लोग बिजनेस क्यों करते हैं? जल्दी से बताना, हम लोग बिजनेस क्यों करते हैं? फॉर जनरेशन ऑफ सरप्लस और प्रॉफिट। क्या एनपीओज भी सोशल बेनिफिट जनरेट करते हैं? जी हाँ, वेरी गुड। सर इकोनॉमिक्स क्या है? इकोनॉमिक्स ये कौन से वर्ड से आया है बेटा? इकोनॉमिक्स ये कौन से वर्ड से निकला है? ग्रीक वर्ड। और ग्रीक वर्ड क्या है? हाँ जी, हाँ जी भाई बहनों, दिव्य सज्जनों, ओइकोनोमिया, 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 ओइकोनोमिया। और इसका मतलब होता है, जल्दी बोलो, ओइकोनोमिया का मतलब क्या होता है? What is the meaning of the word oikonomia? Sir इसका मतलब होता है household. Very good, very good, very good. चलिए सर, कल आपको मैंने एक स्टोरी बताई थी और उस स्टोरी के माध्यम से मैंने इकोनॉमिक्स का आपको एक्सप्लेन किया था कंसेप्ट कि इकोनॉमिक्स का कंसेप्ट बेसिक ये है, how do you allocate the resources to your needs. मैंने ये भी बताया था कि at the time of allocation of resources आप रिसोर्सेज का मोस्ट बोलते ना बेस्ट वैल्यू यूज आप करेंगे, लेकिन ये थियोरी काम की नहीं है, इसमें दो वीकनेसेस है। क्या? एक तो सर अगर आप हमेशा रिसोर्सेज का बेस्ट पॉसिबल यूज ही करेंगे तो सब कोई वही करेगा और वो प्रोडक्ट की वैल्यू मार्केट में कम हो जाएगी। सेकेंड सर, आज जनरेशन बहुत आगे बढ़ चुकी है, साइंस बहुत आगे बढ़ चुका है, नए नए रॉ मटेरियल्स हम निकाल चुके हैं, production capacity of machines improve हो चुकी है, लेबर और स्किल्ड हो चुका है, and therefore the production capacity has increased. But at the same time अब नए प्रॉब्लम्स भी आने लगे हैं, जैसे for example global financial crisis जो 2007 में आया था, या जैसे कोरोना पेंडेमिक जो 2019 में आया था, तो ऐसे कुछ पेंडेमिक्स और ऐसे भी क्रैशेस आए हैं लाइफ में, क्राइसिस आए हैं जिसकी वजह से प्रोडक्शन पूरी की पूरी तरह से ठप हो चुका था because of lack of demand. ये सारी चीजें हम कल देख चुके थे। सर अब वक्त है इकोनॉमिक्स में आगे बढ़ने का। मैंने आपको कल बताया था इकोनॉमिक्स दो तरह की चीजें यहां पर देखता है इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स। एक होता है एंड्स और दूसरे होते हैं मींस। एंड्स होते हैं अनलिमिटेड और मींस होते हैं लिमिटेड। तो अनलिमिटेड एंड्स को तो आप पूरा नहीं कर सकते, तो आप उसको ग्रेडेड प्रायोरिटीज देते हैं, यानी कि कौन सा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसको पहले पूरा करता हूं, जो कम इंपॉर्टेंट है उसको बाद में पूरा करूंगा, यानी कि सेक्रीफाइसेस करने होते हैं, चॉइसेस मेक करनी पड़ती है। और रिसोर्सेज की अगर मैं बात करूं, मीन्स की बात करूं, तो एक तो वो लिमिटेड भी है और उसके अल्टरनेट यूजेस भी होते हैं। यहां तक हम लोग, है ना, अरे thank you so much Tejas, thank you so much, God bless you. Sir class app पे नहीं चल रही बेटा, यहीं पर चल रही है सिर्फ, है ना, यहीं पर चल रही है। और दो हफ्ते के बाद हम लोग इसको शिफ्ट करने वाले हैं ऐप के ऊपर, है ना। ये अभी डेमो के रूप में यहाँ पर चल रही है क्लासेस, डेमो के रूप में क्लासेस चल रही है बेटा, ठीक है। चलिए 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 चलिए, thank you thank you thank you thank you. नहीं बेटा, ऐप पर भी मैं ही पढ़ाऊंगा, है ना, ऐप पर भी मैं ही पढ़ा रहा हूं, है ना। तो अब आपके पास दो ऑप्शन है, आप अगर देख रहे होंगे तो यहां पर एकाग्रता टीम में आप जतिन नेमला सर से भी इकोनॉमिक्स पढ़ सकते हैं और आप मुझसे भी इकोनॉमिक्स पढ़ सकते हैं। मैं ये दो हफ्ता सिर्फ यहां पर ले रहा हूं, उसके बाद मैं ऐप पे शिफ्ट कर दूंगा। पूरी चॉइस आपकी है, मर्जी आपकी है, आप दोनों क्लासेस चेक करिए, आपको जहां अच्छा लग रहा है, जैसे मन कर रहा है आप अकॉर्डिंगली पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलिए, दैट बीइंग सेड, अब मैं चलता हूं आगे। आज हम बिजनेस इकोनॉमिक्स देखने वाले हैं। आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, प्लीज अब यहां से ध्यान देना स्टार्ट कर देना। यस, uh, ऐप पे भी पढ़ाऊंगा मैं बेटा। uh, uh, नहीं नहीं बेटा, ऐप पे भी मैं पढ़ाऊंगा, मतलब दोनों हम, मैं और जतिन सर हम दोनों पढ़ाने वाले हैं, बट दोनों की सेपरेट बैचेस है। आप ये दो हफ्ते की क्लासेस देखिए, आपको दोनों में से जहां कंटिन्यू करना है आप कंटिन्यू कर सकते हैं। उसके बाद की क्लासेस सिर्फ ऐप पे होगी, जो एजुकेटर आप सिलेक्ट करोगे उनकी अकेले की क्लास आपको मिलेगी, है ना। चलिए, हम दोनों कंप्लीट syllabus पढ़ाने वाले हैं आपको। चलिए, बिल्कुल बिल्कुल, thank you so much Shubhranshu. तो हम लोग ऐप पे भी स्टार्ट कर देंगे। बात करते हैं मीनिंग ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स से। Sir, having understood the meaning of economics, let us now understand what business economics is, and for this let's consider the following situation. बहुत अमेजिंग सिचुएशन आपके सामने आने वाली है, पूरा ध्यान लेकर आप लोग यहां पर देखेंगे। Thank you so much Abhay, thank you so much. अरे यार क्या क्या बात है, क्या बात है। Love you too man, love you too and all the best for the exams, मतलब uh, मतलब फॉर द रिजल्ट्स, मजा आएगा अभी।
<laughs> क्या बात है, क्या बात है। तो इंटरमीडिएट में आग लगाएंगे अबे भाई, है ना। चलो, so mister G Ramamurthy the CEO, CEO क्या है आपके syllabus में है, मैं आपको बताता हूं। बोलो सीईओ का मतलब क्या होता है? सीईओ का मतलब क्या होता है जल्दी से बताओ। CEO, chief executive officer. Sir ये सारे बिग शॉट्स होते हैं कंपनी के, जो बड़े-बड़े एग्जीक्यूटिव डिसीजन मेकिंग करते हैं, टॉप मैनेजमेंट होते हैं। So Mister G Ramamurthy, the CEO of World Wide Food Limited, on completion of his presentation turned to his board of directors and raised the question, well, ladies and gentlemen, what do you say? Shall we go into stock soft drink market? Oh, so एक uh, बंदा था, उसका नाम था स्वामीनाथन, कहता है give us some time sir, you are asking us to approve a major decision which will have long term impact on the direction of the company. So Ram, जो राममूर्ति है वो कहते हैं I understand your concern for the company, but now the time has come for us to expand our business. Soft drink market is growing fast and it is closely related to our core business, that is food. So, but competition from White Soft Drinks Limited and Black Nectar Limited is tough. They are already into this business for years, remarked another board member. Ramamurthy कहते हैं that is right, but we must not forget that the statistics shows that there is still room for growth in this market. And also, food business is near maturity. Don't forget that even Swati Food tried entering the soft drink market and failed miserably. एक और बंदा बोलता है, इसका नाम है अशोक अग्रवाल, ये एक और बोर्ड मेंबर है। तो फिर से राममूर्ति कहते हैं, यहां पर एक और बंदा कहता है, moreover the projections you are showing are based on the last 10 years data. What is the guarantee that the trend will continue? He questioned. Also, we should not forget that Indians have become health conscious now, and who knows tomorrow what people will prefer. वो बोल रहा चाह रहा है कि आप तो सॉफ्ट ड्रिंक बिजनेस में घुसना चाहते हो, what if tomorrow people are not interested in this product anymore? Already competition इतना ज्यादा है हमारे लिए, ऑलरेडी हमने देखा कि एक कंपनी ने ऑलरेडी ये स्टेप लिया और वो फेल हो गए। हमें पता है दो बहुत भारी कॉम्पिटिटर्स ऑलरेडी इस, इस मार्केट में बैठे हैं। सो, आपको इस हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल से क्या समझ में आया? Thank you, thank you, thank you so much, thank you so much Suman, thank you so much Suman, thank you so much बेटा, God bless you, thank you so much. <laughs> Thank you, thank you. So uh, what do you notice in the hypothetical example given above? The management of the company is faced with the problem of decision making. As we are aware, the survival and success of any business depends upon sound business decisions. ठीक है? And business uh, decision making refers to the process of selecting an appropriate alternative that will provide the most efficient means of attaining a desired end from two or more alternative courses of action.
सो डिसीजन मेकिंग के अंदर इवैल्यूएशन इन्वॉल्व है। हम जा सकते हैं सॉफ्ट ड्रिंक में, हम नहीं भी जा सकते। अगर हम गए तो क्या क्या हो सकता है, अगर हम नहीं गए तो व्हाट इज आवर लॉस। इन सारे सिचुएशंस को, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशंस को सोचकर, इन सारे ऑल्टरनेटिव्स को इवैल्यूएट कर कर फिर हमें डिसीजन लेना पड़ता है। कोई भी बिजनेस का सक्सेस और फेलियर डिपेंड करता है उसके डिसीजन मेकिंग पे। अगर आप राइट टाइम पे राइट डिसीजंस लेंगे, ऑफकोर्स आपको राइट क्या इंपैक्ट उसका मिलेगा। ऑन द अदर हैंड अगर आप सही समय पे सही डिसीजन नहीं लेते तो उसके भी नेगेटिव इंपैक्ट्स आपको झेलने पड़ेंगे। नाउ, uh, हम लोग क्या करते हैं, डिसीजन मेकिंग के लिए हम लोग फिजिबल ऑल्टरनेटिव्स को इवेल्युएट करते हैं, फिर उसमें रैशनल जजमेंट लगाते हैं, जितना भी इंफॉर्मेशन हमारे पास है हम उसको यूज करते हैं, हाँ, फिर हम लोग एक पर्टिकुलर अल्टरनेटिव को चूज करते हैं which the decision maker finds the most suitable. Now as explained above, the question of choice arises because our productive resources such as land, labor, capital and management are limited and can be employed in alternative uses. And therefore, more efficient alternatives must be chosen and less efficient alternatives must be rejected. अगर आपने ऊपर के इस चैट को ध्यान से पढ़ा तो आपको मैं एक लाइन पढ़ाना चाहता हूं जो मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, जिससे मुझे समझ में आया कि why the CEO of the company is so inclined in going to soft drink market, जबकि उसका खुद का अपना ऑलरेडी फूड बिजनेस है। तो यहां पर वो कह, कहना चाह रहा है कि ये जो सॉफ्ट ड्रिंक का बिजनेस है ये हमारे कोर बिजनेस यानी कि फूड बिजनेस से बहुत मिलता जुलता है, है ना। लेकिन एक प्रॉब्लम और है, और वो प्रॉब्लम मैं आपको हाईलाइट कर रहा हूं, that the food business is near maturity. बोल रहा है कि अब इस फूड बिजनेस में आग लगा देने के लिए मेरे पास ज्यादा स्कोप बचा नहीं है, and therefore I must I must find out an alternative for survival of this company. कई कंपनीज और कई प्रोडक्ट्स, मतलब मैं आपको कुछ ऐसे भी केसेस बताऊंगा जहां पर एक प्रोडक्ट के साथ फ्री दिया जाने वाला प्रोडक्ट आज मेन प्रोडक्ट बन के बैठा है। यस, एक मेन प्रोडक्ट के साथ फ्री दिया जाने वाला प्रोडक्ट आज खुद एक मेन प्रोडक्ट बन के बैठा है, और जो मेन प्रोडक्ट था वो आज मार्केट से बाहर है। So you never know what will work in the market. You have to keep your eyes open, you have to just grab the opportunity that you get. मतलब एक से एक केस स्टडीज हम रियल वर्ल्ड केस स्टडीज इस पूरे सब्जेक्ट में देखने वाले हैं। So I am just going, I am just enjoying this subject and I hope you guys are enjoying as well, है ना। uh, क्या बात है, क्या बात है। Thank you so much Dhruv Mittal, I remember you and God bless you बेटा, and all the best for your future.
<laughs> अरे thank you so much, thank you so much guys, thank you so much Dhruv. Now what, अभी अभी हम लोग आगे जाएंगे। The management of a business unit generally needs to make strategic, tactical and operational decisions. Sir strategic, tactical और ऑपरेशनल डिसीजंस का मतलब क्या होता है? सर हमारा कंपनी कहां जा रहा है, क्या स्टेप्स हम ले रहे हैं, ये आपका स्ट्रेटेजिक डिसीजन हो गया। क्या स्टेप्स चेंज करने से, क्या कौन से टैक्टिक्स का इस्तेमाल करने से हम इसमें और बेटर कर सकते हैं, tactical decision making, and what operational challenges we are facing and what operational decision making we should take to optimize this process, to make it more beneficial for us. That is operational decision making. Basically जो CEO, MDs, managers, जो पूरा कंपनी का टॉप मैनेजमेंट है वो क्या करता है, ये सारे डिसीजन मेकिंग करता है। आपको मैं कुछ एग्जांपल देता हूं। A few example of issues requiring decision making in the context of the business are illustrated below. ये कुछ एग्जांपल्स है, आप बस गो थ्रू करके देखना कि आप लोग इसमें कैसे डिसीजन लेते हैं, ठीक है। Should our firm be in this business? सबसे बड़ा जो बिजनेस हम कर रहे हैं, क्या हम उसके लिए परफेक्ट है? Should our firm be in this business? Second, should the firm launch a product given the highly competitive market environment? क्या हम लोगों ने एक नया प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहिए? अगर हम प्रोडक्ट लॉन्चिंग के बारे में डिसाइड करते हैं, हमारे पास क्या अवेलेबल टेक्निक्स है प्रोडक्शन की जिसको हमें यूज करना चाहिए? And from where should the firm procure the necessary inputs and that too at what prices? Then should the firm make the component or buy them from other firms? Sir ये होता है मेक और बाय डिसीजंस। जब आप कॉस्टिंग पढ़ेंगे ना, जब आप कॉस्टिंग पढ़ेंगे CA Intermediate में, आप लोग को तब पता चलेगा ये मेक और बाय क्या होता है। एक कंपनी अगर फिनिश गुड बना रही है तो फिनिश गुड बनाने के लिए उसको बहुत सारे इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स की जरूरत पड़ती है। ये इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स आइदर वो कंपनी खुद बना सकती है या वो कंपनी बना बनाया बाहर से अक्वायर कर सकती है। अगर कंपनी खुद बनाएगी तो उसमें again land, labour, efforts, cost सब लगेगा, बट पॉसिबिलिटी है कि जब कंपनी खुद बनाएगी तो सस्ते में उनको मिल जाएगा और बेटर क्वालिटी के इनपुट्स भी उनको मिलेंगे। बट अगर कंपनी से आउटसोर्स करती है, अगर बाहर से परचेस करती है, तो हो सकता है बल्क मैन्युफैक्चरिंग या बल्क परचेस की वजह से उनको वहां पर भी सस्ता डील मिल जाए। यह भी हो सकता है कि उनका लैंड, लेबर, मशीन और टाइम और एनर्जी और कॉस्ट सब कुछ बच जाए। सो, आपको हर जगह पर यह फैसला कंटिन्यूअसली करते रहना पड़ेगा that is it worthwhile for us to manufacture it और is it worthwhile to purchase.
दोनों में से जहां पर आपका positive, uh, you know net asset आ रहा है, पॉजिटिव अमाउंट आ रहा है, आप वो डिसाइड करेंगे। बट ये डिसीजंस हर एक बिजनेस को कंटिन्यूअसली लेते रहने पड़ते हैं। हाउ मच और you know how much we should produce और how much we should buy and from which firms we should buy, what will be the optimum output, कितना मैन्युफैक्चर हमने करना चाहिए, एंड सबसे important what price should the firm sell, क्या प्राइस पे हमने इसको बेचना चाहिए। ये सारे इकोनॉमिक्स के पार्ट्स हम लोग पढ़ने वाले हैं, प्राइस डिटर्मिनेशन हमारे syllabus में ना। How will the product be placed in the market, which customer segment should be focused on and how to improve the customer experience overall. So which marketing strategy should be choose, uh, chosen or which, uh, how much should be the marketing budget, how to combat the risk of uncertainties involved. Sir, pandemic was a global uncertainty जिसके लिए no one was prepared. But छोटे-छोटे भी बहुत सारे uncertainties market में आते रहते हैं। You never know कि कब आपका प्रोडक्ट रिडंडेंट हो जाए मार्केट में। मुझे बताओ ना, अगर आप एक जमाने में आप दुनिया के सबसे बड़े कैलकुलेटर मैनेजर, सॉरी कैलकुलेटर बोलो, टाइपराइटर मैन्युफैक्चरर थे, number one typewriter manufacturer in the whole world, suddenly आपने देखा कंप्यूटर का इन्वेंशन हो गया और टाइपराइटर रिडंडेंट हो गए। And you never know what uncertainties future will bring, and we should be aware of what decisions we are supposed to make when those uncertainties arrive. कई कंपनीज है हजारों साल से चल रहे हैं, हजार नहीं तो कम से कम 100, 200, 300, 400 साल से चल रहे हैं, और उनके पूरे टेन्योर में कई चीजें बदली। वो कहां से शुरू किया था और आज क्या बना रहे हैं। आपको पता है ITC was a tobacco company, आज वो क्या बना रहे हैं आप देखो ना यार, आप सोचो ना आप आईटीसी के बारे में, उसके नाम में टोबैको कॉर्पोरेशन है। आपको पता है, पता है कि नहीं पता है, किसको पता है कि नहीं पता? हाँ जी, नहीं पता। अच्छा, आईटीसी की हिस्ट्री बताता हूं मैं जरा, आप देखना। आईटीसी हिस्ट्री, हम्म, अब आपको मैं आईटीसी का हिस्ट्री बताता हूं। नेट चल जाए भगवान की दुआ। <laughs> हाँ, नेट चलना चाहिए तभी ये सब बता पाऊंगा ना, और नेट ही नहीं चला तो फिर कुछ नहीं होएगा भाई। हाँ, क्या हो गया भाई, आईटीसी का पोर्टल नहीं चल रहा है। हम्म, देखता हूँ अब आई, नहीं नहीं, अच्छा भाई सिर्फ पोर्ट्रेट में चलता है बोलते। ओके ओके, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ओके, हम्म, उन्होंने अपने हिस्ट्री के बारे में बताया नहीं है ज़्यादा, लेकिन हमारे पास एक ऑप्शन है, क्या? विकीपीडिया। ये सारी चीज़ें होने वाली है बेटा, अब हम सारी चीज़ें प्रैक्टिकल वे में पढ़ने वाले हैं, एंड uh, तो आप इसके लिए प्रिपेयर हो जाना, तो आपका नॉलेज भी बहुत बढ़ेगा और ओवरऑल uh, मेहनत भी होगी।
आईटीसी कंपनी का हिस्ट्री मिल जाए ना, मजा आ जाएगा। हाँ, आज यहां पे लिखा है ITC is an Indian multinational conglomerate company headquarter in Kolkata. Okay, अब इसका नाम अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पहले का था Imperial Tobacco Company of India Limited, फिर ये इंडिया टोबैको कंपनी लिमिटेड बना, उसके बाद ये I dot T dot C dot limited बना, और उसके बाद 2001 में ये आईटीसी लिमिटेड बना। आईटीसी लिमिटेड ये इस नाम से नहीं बना था, ये बना था Imperial Tobacco Company of India Limited के नाम से। वहां से फिर ये आईटीसी इंडियन टोबैको कंपनी बना, वहां से फिर I dot D T dot C बना, और फिर अब आज आईटीसी बना है। समझ में आ रहा है आपको? और आज मुझे बताओ, क्या ये टोबैको बना रही है कंपनी? ये क्या बना रही है भाई साहब? आप इनके बिजनेस में देखो, रुको हिस्ट्री छोड़ो इसके, आ, आ, बिजनेस बिजनेस कहां मिलेगा इसका? डाइवर्सिफाइड प्रेजेंस अक्रॉस इंडस्ट्रीज। हाँ, अब ये देखो एफएमसीजी बना रहे हैं, होटल्स में है, सॉफ्टवेयर में है, पैकेजिंग में है, पेपर बोर्ड्स में है, speciality paper, agri business. The company has 13 businesses in 5 segments. 13 business in 5 segments, exports to 90 countries, product available in 6 million retail outlets. तो भाई चेंज तो होने वाला है, इकोनॉमी में चेंज होने वाला है, कुछ हमारे रिलेटेड तो कुछ ओवरऑल मैक्रो लेवल पे। How are we going to adapt those changes is you know business economics. Now, decision making on the above as well as similar issues is not simple and straightforward, as the economic environment in which the firm functions is highly complex and dynamic. The problem gets aggravated because most of the time decisions are to be taken under conditions of imperfect knowledge or uncertainty. Now, decision making therefore requires that the management be equipped with the proper methodology and appropriate analytical tools and techniques. Business economics meets these needs of the management by providing a huge corpus of theory and techniques. Briefly put, ध्यान से देखना, हाईलाइट करना, business economics integrates economic theory with business practices. ये है बिजनेस इकोनॉमिक्स। ये इकोनॉमिक थियोरीज देता है आपको, टेक्निक्स देता है जिसको आप अपने बिजनेस प्रैक्टिसेस में अप्लाई कर सकते हो और आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हो। तो business economics is you know simply economic theories used with business practices.
बिजनेस इकोनॉमिक्स को मैनेजरियल इकोनॉमिक्स के नाम से भी जाना जाता है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है यहां पर एक बार इसको स्टार मार्क कर देंगे कि बिकॉज हो सकता है आपको मैनेजरियल इकोनॉमिक्स के बारे में पूछ लिया जाए, फिर आप बोलोगे आदर्श सर आपने मैनेजरियल इकोनॉमिक्स तो हमको पढ़ाया नहीं। तो बेटा ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे ऊपर इतना बड़ा घोर आ, क्या बोलते हैं उसको, इल्जाम लगाओ मत, मैंने आपको पढ़ाया है, बस आपको पता नहीं है कि उसको बिजनेस इकोनॉमिक्स को ही मैनेजरियल इकोनॉमिक्स कहते हैं। So it generally refers to the integration of economic theory with business practices. While the theories of economics provides the tool which explain various concepts such as demand, supply, cost, cost, price, competition, etc., business economics applies these tools in the process of business decision making. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है और आपको यहाँ पर you know अगर आप वैसे हम नीचे इस पॉइंट के एंड में हम लोग इकोनॉमिक्स और बिजनेस इकोनॉमिक्स को डिफरेंशिएट भी करेंगे, तो वहां पर आपको ये पॉइंट काम आने वाला है, जरा ध्यान से देखना क्या बोलता है। क्लासमेट्स की नोटबुक बना रही है अब, क्या मतलब समझ नहीं आ रहा है। हाँ नोटबुक बनाना है, आप बना सकते हैं, यस ऑफ कोर्स, ठीक है, ओके। सर कहता है while the theories of economics provide the tools which explain various concepts, for example demand, supply, cost, price, competition, business economics applies these tools in the process of business decision making. आप समझ रहे हो यहाँ पे इकोनॉमिक्स और बिजनेस इकोनॉमिक्स में एक सबसे बड़ा डिफरेंस। बिजनेस इकोनॉमिक्स आपको थियरी दे रहा है, बट एक्चुअल थियरीज में और रियल वर्ल्ड में डिफरेंस होते हैं, एंड देयरफॉर इन थियरीज को बिजनेस वर्ल्ड में अप्लाई करने का काम, उसे हम बिजनेस इकोनॉमिक्स कहते हैं। तो बिजनेस इकोनॉमिक्स आपको थियरी देता नहीं है, थियरी अप्लाई करवाता है। समझ में आ रहा है आपको? सो, हाँ अच्छा वैसे बोल रहे थे, अब समझा मैं। <laughs> करेक्ट। बट वो जब वो स्टार्ट हुआ था उसका काम क्या था? टोबैको कंपनी था वो। So business economics comprises of that part of economic knowledge, logic, theories and analytical tools which are used for rational business decision making. In brief, it is an applied economics that fills the gap between economic theory and business practices. जब मैं आपको लॉ पढ़ाता था, याद है मैं आपको लॉ में बोलता था कि हम पढ़ते बहुत सारी चीजें हैं, पढ़ते हम प्रोसेसेस पढ़ते हैं, लॉ के रूल्स रेगुलेशंस पढ़ते हैं, बट जब रियल वर्ल्ड में हम जाते हैं ना तो इन प्रोसेसेस का एप्लीकेशन बहुत अलग तरीके से होता है। इकोनॉमिक्स में भी यही है, मैं आपको थियोरीज बहुत पढ़ाऊंगा, demand, supply, price, production, cost, बहुत सारी, लेकिन जब आप रियल वर्ल्ड में उतरते हो तो एक्चुअली ये सारे थियोरीज आप as it is real world में अप्लाई नहीं कर सकते। रियल वर्ल्ड के वेरिएबल्स ही अलग होते हैं, वहां पर आपको अप्लाइड इकोनॉमिक्स लगता है विच इज बिजनेस इकोनॉमिक्स। तो बिजनेस इकोनॉमिक्स उन थियोरीज को एक्चुअल बिजनेस सिचुएशंस में अप्लाई करता है, and that is the difference between economics and business economics. Now business economics has close connection with economic theory, वो चाहे माइक्रो हो या मैक्रो।
Operations research, statistics, maths, theory of decision making, इन सबसे बिजनेस इकोनॉमिक्स कनेक्टेड है। A professional business economist has to integrate the concept and method from all these disciplines in order to understand and analyze practical, uh, you know, managerial problems. Business economics is not only valuable to business decision makers, but also useful for managers of not-for-profit organization such as an NGO and a voluntary organization. ये तो हमने पहले भी असर्टन किया था कि इकोनॉमिक्स का जरूरी नहीं है कि इकोनॉमिक्स को आप सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट मेकिंग जगह पर ही लगाएंगे। एनपीओज एंड एनजीओज भी इकोनॉमिक्स का इस्तेमाल करते हैं because they are also creating social value. So business economics may be defined as the use of economic analysis to make business decisions involving the best use of organization's scarce resources. It is also known as managerial economics. Very good. ये एक लाइन में आई थिंक सब कुछ सम अप हो रहा है। Joel Dean defined business economics in terms of the use of economic analysis in the formulation of business policies. Business economics is essentially the component of applied economics as it includes application of selected quantitative techniques such as linear programming, regression analysis, capital budgeting, break-even analysis and cost analysis. इसमें से कुछ चीजें हम पढ़ने वाले हैं, तो कुछ चीजें आपके syllabus में अभी एज ऑफ नाउ नहीं आएंगी। But hi Kartik, welcome to the class. Inter से यहां पर आ गए आप, <laughs> गुड। लेकिन आपको गोइंग फॉरवर्ड CA syllabus में ये चीजें आने वाली है। अब एक एक करके लीनियर प्रोग्रामिंग, रिग्रेशन एनालिसिस, ये चीज आपके syllabus में अभी है ही नहीं। हाँ, कैपिटल बजटिंग भी अभी आपके इसमें नहीं है, आगे आएगा। ब्रेक इवन एनालिसिस और कॉस्ट एनालिसिस, ये हमारे syllabus में हम इसको पढ़ेंगे, मतलब ये डिटेल में अच्छे से दिए हुए हैं, हम इसको पढ़ेंगे। सो बिजनेस इकोनॉमिक्स में बेसिकली आपके स्कार्स रिसोर्स को हम बेस्ट पॉसिबल वे में यूज करेंगे, हम इकोनॉमिक थियरीज को अप्लाई करेंगे in business like real world situation, and that is business economics. Our approach in this text is to focus on the heart of business economics, the microeconomic theory of behavior of consumer and firm in competitive and non-competitive markets, and this theory provides managers with the basic framework for making key business decisions about the allocation of their firm's resources. वो कह रहा है कि अभी जो हम आपको पढ़ा रहे हैं हम बहुत बेसिक पढ़ा रहे हैं, अभी तो हमने एक्चुअली इकोनॉमिक्स पढ़ना शुरू भी नहीं किया है। अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ एक जनरल ओवरव्यू और आइडिया ले रहे हैं कि भाई कैसा होता है, है ना, कि बिजनेस इकोनॉमिक्स में क्या-क्या हम लोग एक्सपेक्ट करना चाहिए हम लोगों ने। सिंस द सब्जेक्ट का नाम बिजनेस इकोनॉमिक्स है, हम सिर्फ इकोनॉमिक्स नहीं तो बिजनेस इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं। हम एक्चुअली वो पार्ट ऑफ इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं जो एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट हमारे लिए जरूरी है। अदरवाइज तो इकोनॉमिक में मैंने आपको बताया कल लोग पीएचडीज करते हैं, पांच पांच साल लोग इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं, समझते हैं, किताबें आप देखेंगे हजारों किताबें इकोनॉमिक्स के ऊपर बनी हुई है। But we as a chartered accountant, we are not concerned with all the economic theories. But yes, we are concerned with business economics और economics for finance, because वो हमारे डे टू डे लाइफ में हमें काम आने वाली है, उसी से हम अपने क्लाइंट्स के लिए भी वैल्यू एडिशन कर पाएंगे। Sir, what is the nature of business economics? Economic has been broadly divided into two major parts, microeconomics and macroeconomics. Now, before explaining the nature of economics, it is pertinent to understand the difference between the two. Sir, micro का मतलब क्या होता है और मैक्रो का मतलब क्या होता है? Micro, macro, micro, macro. Sir ऐसा क्यों? माइक्रो इकोनॉमिक्स में हम अपने रिलेटेड छोटी छोटी चीजें देखेंगे, इसमें हमारा पॉइंट ऑफ व्यू छोटा हो जाएगा और हम सिर्फ मैं, मेरा और हमारा, मैं अपना इंडिविजुअल का देखूंगा, मैं अपने बिजनेस का देखूंगा, मैं अपना खुद का सोचूंगा, मैं अपने डिसीजन मेकिंग देख करूंगा। मैक्रो ये सबका है, कंबाइंड है, ये एनवायरमेंट एज अ होल को आप देखेंगे, इकोनॉमी एज अ होल को आप देखेंगे। Let's take an you know take a walk in the concept. Microeconomics is basically the study of the behavior of different individuals and organizations within an economic system. In other words, microeconomic examines how the individual units, यानी कि consumers or firms, make decisions as to how the uh, how to efficiently allocate their scarce resources. So basically, microeconomics is concerned with only individual units, consumer or a firm. मैं अपना खुद का फैसला लूंगा। जैसे मैंने आपको सवाल पूछा था, आपके पास हजार रुपए है, आपके पास चार ऑप्शन है। This is a concept of micro economics. मुझे कोई लेना देना नहीं है कि इंडिया में बाहर क्या चल रहा है, मुझे कुछ नहीं पता बाहर क्या चल रहा है। मेरे जेब में हजार रुपए है, मेरे पास चार ऑप्शन है, मैं चारों में से एक सिलेक्ट करूंगा। This is hundred percent micro economics. मुझे यहां पर अपने हजार रुपए को एफिशिएंटली अलोकेट करना है जो मेरी चॉइस है उसके अंदर। समझ में आया? Hi Sarthak, nice to see you. Yes, micro for individual, macro for the whole economy. Yes, macro can be anything. Macro can be for entire world as well. So macro is macro, but usually हम लोग यहाँ पर we restricted to our economy only. But chapter 6 onwards हम लोग और इसको expand करने वाले हैं. Now here the focus is on smaller, small number of or group of unit rather than all the units combined, and therefore it does not explain what is happening in the wider economic environment. So we mainly study the following items in microeconomics. Product pricing, भाई मैं अपना प्रोडक्ट बना रहा हूं, मुझे बेचना है, मैंने कितने में बेचना चाहिए। Consumer behaviour, how consumers will react to my product. Factor pricing, अगर मैं अपना प्रोडक्ट आपको दे रहा हूं, मैंने क्या रेट पे क्या सेल करना चाहिए, the economic condition of sections of the people, the behavior of the firm, the location of the industry and so more. मैं और मेरा बिजनेस, हम दो भले, बस हमें इतना ही देखना है माइक्रो इकोनॉमिक्स में। बट मैक्रो इकोनॉमिक्स चीजों को बदल देता है। Now in contrast, macro economics in contrast is the study of overall economic phenomena और the economy as a whole rather than its individual parts. Accordingly, in micro, macroeconomics, we study the behavior of large economic aggregates such as overall level of output, overall employment levels, the total consumption, total saving, total investment, entire export of India, entire ex- import of India, foreign investments, and also how these aggregates shift over the time. आप देख रहे हो यहां पर अब एक इंडिविजुअल के लिए हम नहीं लड़ रहे, अब we are not working for an individual anymore. अब हम पूरे के पूरे इकोनॉमी को एज अ होल देख रहे हैं। Now we are looking at the bigger picture. So यहां पर आप नोट डाउन कर लेंगे, दो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, आप यहां पर नोट डाउन करेंगे, स्टार मार्क कर देंगे। ये सबसे बड़े डिफरेंस है माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स में। So macroeconomic analyzes the overall economic environment in which the firm, uh, uh, you know, in which the firms, governments and households operate and make decisions. However, it should be kept in mind that this economic environment represents the overall effect of the innumerable decisions made by millions of different consumers and producers. मुझे ये लाइन बहुत अच्छी लगती है। मतलब बेसिकली अगर आपको मैक्रो इकोनॉमिक किसी को एक्सप्लेन करना है तो मेरे हिसाब से this is the ideal line to explain macro economics. Micro economics is what you decide in your case. Macro economic is an overall effect of innumerable decisions taken by millions and millions of people and uh, persons together. जब आप अपने लिए फैसला ले रहे हो माइक्रो इकोनॉमिक्स, लेकिन आपके जैसे जब 140 करोड़ लोग इंडिया में डिसीजंस ले रहे हैं, उनका क्या इंपैक्ट आ रहा है, उस इंपैक्ट को स्टडी करना is macro economics. So few areas that come under macroeconomics are national income, national output, general price level, interest rate, balance of trade, balance of payment, external value of currency, level of savings and investment, level of employment, the rate of economic growth. आप देखते होंगे हर बजट में जब लोग लड़ते हैं तो वो लोग ये you know growth rate को ही लेके लड़ते रहते हैं कि जीडीपी में क्या है, हमारे कंपनी क्या ग्रोथ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। हम लोग देखते हैं इसी ये ना जब पार्लियामेंट लेवल पे लड़ रहे होते हैं, ये लोग मैक्रो इकोनॉमिक्स को कंसिडर करके लड़ रहे होते हैं।
It is possible that overall you are doing very bad in your own business, but the the government, the country is improving. Country का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, and vice versa. So micro and macro, they are all together on different levels. So you may be thriving as a business individually, but overall economy might, might be falling, or vice versa. You might be, you know, uh, falling in your business whereas economy is improving. So ये possible है, है ना, ये possible है, ठीक है। वोटिंग मैक्रो में आता है बेटा, वो ऑफ कोर्स अगर आप वोट कर रहे हैं थोड़ी ना आप अपने बिजनेस के लिए वोट करेंगे, है ना। चलिए, Now while business economics is basically concerned with microeconomics, macroeconomic analysis also has got an important role to play. Macroeconomic anal- analyzes the background of economic conditions in an economy, which will immensely influence the individual firm's performance as well as its decisions. Now, business firms need a thorough understanding of macroeconomic environment in which they have to function. For example, knowledge regarding condition of inflation. आप देखो इन्फ्लेशन रेट पे झगड़ा हमेशा चलता रहता है, आप देखो इंटरेस्ट रेट पे हमेशा झगड़ा चलता रहता है, because all these things affect our business. Inflation अगर हो रहा है, बढ़ रहा है, हमारे cost of raw material increase होता है, उसकी वजह से हमारा पूरा पर्सनल इकोनॉमी बिगड़ता है ना। अब आप देखो, कहना बड़ा आसान है, लेकिन बीच में एक मीम आया था कि अब टमाटर तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते, तो अब हम टमाटर की चटनी में टमाटर नहीं डालते। मीम आ गया था ऐसी कि भाई हम टमाटर अफोर्ड नहीं कर सकते तो अब क्या करें। बट उसमें एक बात सच, एक, एक सच में एक बात ऐसी थी कि it had a very bad impact on micro economics. India में मैकडी जैसे कंपनीज ने बोर्ड लगा दिया कि हम हमारे बर्गर में टमाटर नहीं देंगे। Can you imagine? अब आप मुझे बताओ, मल्टीनेशनल कंपनी जो इतने सारे कंट्रीज में है, जिनके हजारों आउटलेट्स है, सौ से ज्यादा कंट्रीज में, या मेरे को लगता है सौ डेढ़ सौ से ज्यादा कंट्रीज में होंगे, कांट दे अफोर्ड टोमेटोज? क्या आप आप सोचो ना। बट उनको अपने प्रोडक्ट कॉस्ट और प्रोडक्ट की प्रॉफिटेबिलिटी नहीं हिलानी थी, तो therefore they they took that economic decision, because of course यार वो थोड़ी ना लॉस बियर करेंगे, मतलब आप भी सोचो ना। सो, हर एक चीज का एक्चुअल रियल वर्ल्ड इंपैक्ट हमारे इसमें होता है, उसे हमें समझना पड़ेगा। नाउ इसके अलावा हम लोग ये भी देखते हैं लॉन्ग टर्म ट्रेंड क्या है बिजनेस में, इंडस्ट्री का ट्रेंड क्या है, और भी बहुत प्रिवेलिंग मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स है जो हमें देखना होता है। Now, having understood the meaning of micro and macroeconomics, now we shall examine the nature of business economics.
यहां से चीजें इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान देना। Nature of business economics. The economic world is extremely complex as there is a lot of interdependence among the decisions and activities of economic entities. इसका एक अगर मैं एग्जाम्पल दूं तो one fine day Jio came into the picture. Jio से पहले the total internet consumption of Indians was mere one और two percent और maybe ten percent of what it became afterwards. बहुत सारे कंपनीज थे जो ऑनलाइन बिजनेस करते थे, ऑनलाइन कंटेंट क्रिएशन होता था, ऑनलाइन कंटेंट कंजम्पशन होता था, बट उनके जो व्यूअर्स थे, जो कंजम्पशन रेट था बहुत कम था। वाई? बिकॉज इंटरनेट लिमिटेड था, इजीली एक्सेसिबल नहीं था, अफोर्डेबल नहीं था। एक ऑर्गेनाइजेशन ने डिसीजन लिया, यूट्यूबर्स, ऑफ कोर्स यूट्यूबर्स है बहुत सारे हैं, टिकटॉकर्स थे उस टाइम पे, बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स हुआ करते थे, बट कंटेंट कंज्यूमर्स कम थे, लिमिटेड थे। देन सडनली केम जियो। हर एक व्यक्ति, हर एक घर, हर एक गांव में फोन आ गया, हर एक जगह पर इंटरनेट आ गया, फ्री इंटरनेट आ गया। एंड सडनली वी सॉ कि अब तो भाई कंटेंट क्रिएटर्स की कमी हो रही है, कंटेंट कंज्यूम करने वाले लोग इतने हैं। ऑफ कोर्स ये चेंज इन इकोनॉमी के साथ साथ बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स भी आए, बट आप सोचो ना, एक बिजनेस एंटिटी का डिसीजन कैसे कई और दूसरे दूसरे बिजनेसेस को चेंज कर सकता था। For example my teaching business, मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि we could go hundred percent online, because मैं खुद physical face to face classes पढ़ाता था और मुझे लगता था कितना मुश्किल है ना ऑनलाइन पढ़ना, ऑनलाइन पढ़ाना, क्या बच्चों को समझ में आता होगा क्या, डाउट सॉल्विंग होता होगा क्या, पर्सनल कनेक्ट होता होगा क्या। आज ट्रस्ट मी, मैं उस सिचुएशन में आ गया हूँ, मेरे को लगता है कि यार ऑनलाइन इज मच बेटर। बच्चे बड़े ईमानदारी से, जो जो सीरियस है वही क्लास में आता है, जो क्लास में आखिरी तक टिका होता है वो जेन्युइनली अपने आप को लेके, अपने फ्यूचर को लेके एकदम सीरियस होता है, वो आपसे कनेक्टेड होता है, और वही बच्चा क्लास में बैठा होता है, वही पढ़ रहा होता है, और बड़ा मजा आता है फिर पढ़ाने में। मुझे रियलाइज हुआ कि इतनी बड़ी रीच होती है, वरना कहाँ आप मुझे बताओ, आज आज जिस सिटी में जाते हैं कम से कम दो ही सही, लेकिन बच्चे बेचारे प्यार से मिलने आते हैं। तो आई केम टू रियलाइज कि ये सब पॉसिबल है बिकॉज ऑनलाइन। और अगर ये जियो और ये सब नहीं होता, इनफैक्ट पैंडेमिक नहीं आता, टू बी वेरी फ्रैंक, तो I would never have realised. So ये पूरा इकोनॉमिक टर्न डाउन है ना, मेरा तो फेस टू फेस क्लास बंद हो गया था, I had no other option but to go online. So अब इस मोमेंट पे बहुत सारे एजुकेटर्स थे जो ऑनलाइन कोप अप नहीं कर पाए एंड दे कुडंट सर्वाइव। तो ये ये सारी चीजें हैं जो बिजनेस आपको डिसीजन मेकिंग चेंजेस करने पड़ेंगे according to what market demands.
तो इसलिए मैं यहां पर बता रहा हूं इंटरडिपेंडेंस। एक ऑर्गेनाइजेशन का डिसीजन दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के बिजनेस को हैम्पर कर सकता है और उसके बिजनेस डिसीजन को भी हैम्पर कर सकता है। तो economic world is extremely complex as there is lot of inter, uh, interdependence among the decisions and activities of economic entities. Economic theories are hypothetical. अब ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है कि जो भी इकोनॉमिक थियरीज होती है हाइपोथेटिकल होती है। हाइपोथेटिकल मतलब ये मनगढ़ंत होती है, एक अज-, कुछ अजम्पशंस पे चलती है। हर, हर बार जरूरी नहीं है कि वो अजम्पशंस रियल वर्ल्ड में एप्लीकेबल होंगे। ये एक सेकंड पॉइंट ऑफ डिफरेंस है between economics and business economics. You can make as many assumptions as you want in economics, but not all the assumptions are going to work in business economics. बहुत सारे अजम्पशंस खराब हो जाएंगे और आपको हटाने पड़ेंगे to make that, uh, you know theory work. और ये भी एक डिफरेंस है, आप देखेंगे, आप अभी इसको पॉइंट डाउन करके रखिए, आप ये डिफरेंस देखेंगे जब हम डिस्टिंक्शन पढ़ेंगे तब। So it is important to understand ये डिफरेंस कहां से आया है। तो, uh, economic theories are hypothetical and simplistic in character as they are based on economic models built on simplifying assumptions. Now, therefore, usually there is a gap between the proposition of economic theory and happening of the real economic world in which the manager ne- needs to take decisions. Now, business economics enables application of economic logic and analytical tools. Now, to bridge the gap between the theory and practice, the following points will describe the nature of business economics. बोलता है बिजनेस, अब ये सारे पॉइंट्स हम डिटेल में पढ़ेंगे, बट एक ओवरव्यू आप ले लेना। बोलता है बिजनेस इकोनॉमिक्स एक साइंस है, it is based on micro economics, also it incorporate some elements of macro analysis. Pragmatic है नेचर में, यानी अभी आप वैसे प्रैग्मेटिक का मतलब भी मैं आपको बताऊंगा, बट आप समझ लेना कि ये थ्योरीज पे बेस्ड नहीं है, ये रियल वर्ल्ड सिचुएशंस पे बेस्ड है, ये एक लॉजिकल अप्रोच पे बेस्ड है कि यार ये सिचुएशन है तो what it was suppose to be, how can we solve this, एकदम प्रैक्टिकल अप्रोच, एकदम रैशनल डिसीजन मेकिंग पे डिपेंडेंट है। एंड, uh, इसमें थियरी ऑफ मार्केट्स अप्लाई होता है, theory of private enterprises apply होता है। It's also an art, it is interdisciplinary in nature and it is normative in nature. These are all the nature of business economics. एक एक करके हम लोग एक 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 नेचर को एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले it's a science. Sir science क्या होता है? What do you mean by science? Science is the systematized body of knowledge. हमेशा देखना साइंस में कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप होता है। आप इस केमिकल में इस केमिकल को मिलाओगे तो ऐसा रिएक्शन हो जाएगा, दैट इज द इफेक्ट। ये रिएक्शन क्यों होगा? Because of this thing happening in this material, this thing happening in this chemical. So there is always a cause and because of that cause there is always a बोलो इफेक्ट। सो हमेशा science is a science is what? It's a systematized body of knowledge 100% based on cause and effect relationship. Business economic integrates the tools of you know decision science, for example maths, statistics, econometrics, इनको आप इकोनॉमिक्स के साथ जोड़ते हो। देन इकोनॉमिक थियरीज के साथ इनको जोड़ने से you arrive at an appropriate strategies for achieving the goal of business enterprises. It follows scientific method and empirically test the validity of the results. And therefore हम कहते हैं कि बिजनेस इकोनॉमिक्स इज साइंस. इसके नेचर में साइंस है because it's a systematized body of knowledge. ये कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन पे चलता है। ये माइक्रो इकोनॉमिक्स से कंसर्न्ड है। तो business economics is largely based on micro economics. तो बिजनेस मैनेजर जो होगा उसको अपनी खुद की पड़ी होगी, मतलब उसका मेन फोकस क्या होगा कि भाई मैं मेरे ऑर्गेनाइजेशन का रिजल्ट अच्छा आ जाए, मेरी कंपनी का प्रॉफिट अच्छा हो जाए, यही तो अल्टीमेट गोल होता है इकोनॉमिस्ट। तो business manager is usually concerned about achieving of the predetermined objective of his organisation so as to ensure long term survival and profitably profitability. ठीक है, देयरफॉर मैं कहता हूं it is a micro economics. However मैंने आगे बढ़ाऊंगा कि इसमें मैक्रो के भी एनालिसिस कुछ कुछ यूज होते हैं। Now, since business economics is concerned more with the decision-making problem of individual establishment, it relies heavily on the techniques of microeconomics. But ये मत समझ लेना कि मैक्रो का इसमें कुछ नहीं लगता। कोई भी बिजनेस यूनिट आइसोलेशन में या वैक्यूम में काम नहीं कर रहा है। नो मैटर मैं कितना भी कह दूं कि ओके बिजनेस इकोनॉमिक्स जो है वो माइक्रो पे डिपेंडेंट है बिकॉज आप एक ऑर्गेनाइजेशन का सोच रहे हो, बट वो एक ऑर्गेनाइजेशन हवा में बैठी है क्या? नहीं, वो भी हमारी सोसाइटी में काम कर रही है, वो भी इंडिया में, इंडिया की इकोनॉमी के अंदर काम कर रही है, और therefore any and everything affecting Indian economy will ultimately be affecting the business as well. For example, आपका बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है, अच्छा बढ़ रहा है, सडनली इकोनॉमी में फॉल आ गया, तो क्या आपको नहीं लगता आपके बिजनेस पे भी उसका कुछ ना कुछ नेगेटिव इंपैक्ट आएगा? ऑफ कोर्स आएगा। आप कोई वैक्यूम में तो जी नहीं रहे हो। So business unit does not operate in the vacuum. It is affected by the external environment of the economy in which it operates, such as general price level. Sir अगर जनरल प्राइस लेवल बढ़ती है, हर रॉ मटेरियल का कॉस्ट बढ़ेगा, ओवरऑल में आपकी प्रॉफिटेबिलिटी कम होगी। इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट लेवल्स, उसके हिसाब से भी आपके लेबर्स लेबर आपसे इनकम एक्सपेक्ट करेंगे और वही कैटेगरी के लेबर्स आपको मिलेंगे।
Government policies with respect to taxation, interest rate, exchange rate, industries, price distribution, prices, distributions, wages and regulation of monopolies. ये सारी चीजें हमारे बिजनेस पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली कुछ ना कुछ इंपैक्ट क्रिएट करती है और उसके इंपैक्ट के हिसाब से ही हमें अपने डिसीजंस लेने पड़ते हैं। So all these are components of macroeconomics. A business manager must be acquainted with all these other macroeconomic variables present as well as future which may influence his or her business environment. तो सिंपल सी बात है, सिंस आप कितना भी माइक्रो इकोनॉमिक थियोरीज अप्लाई कर लो, you are working in an economy, economy is susceptible to macroeconomic changes and therefore those macroeconomic changes are also going to affect your organization. So you need to plan accordingly. So भले ही हम माइक्रो इकोनॉमिक्स पे डिपेंडेंट है, बट मैक्रो एनालिसिस भी हमको करना पड़ता है। बोलता है business economics is an art. क्यों? बिकॉज उसमें प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस होता है रूल्स का एंड प्रिंसिपल्स का। तो बोलता है ना, पढ़ना पढ़ाना एक। आपको एक बात पूछना था मेरे को, जितने भी लोग एलएलबी के लिए प्रिपेयर करते हैं, ध्यान से सुनना, जितने भी लोग एलएलबी के लिए प्रिपेयर करते हैं उसके बाद लॉयर्स बन जाते हैं। उस समझ लो आपके क्लास के 40-50% लोग प्रैक्टिस में चले गए, क्या सारे के सारे इक्वल टैलेंटेड होते हैं? इक्वल टैलेंटेड, क्या सबका प्रैक्टिस इक्वली हिट हो जाता है? सोचना। फॉर एग्जाम्पल डॉक्टर्स, एक कॉलेज के क्लास एक बैच से सिर्फ एग्जाम्पल 50 डॉक्टर्स निकले, वो 50 के 50 डॉक्टर्स ने अपने अपने क्लिनिक डाल दिए, क्या वो 50 के 50 डॉक्टर हिट होने वाले हैं, सुपर फेमस होने वाले हैं? Trust me no. मैं नहीं कह रहा हूं कि कमाएंगे नहीं, सब कमाएंगे, बट उनमें से कोई ऐसा भी बन सकता है जिसको ऑल ओवर इंडिया लोग रिकॉग्नाइज करें। उनमें से कोई ऐसा भी बन सकता है जिसको इंडिया के बाहर स्पेसिफिकली बुलाया जाए कि सर आइए ये ऑपरेशन करके जाइए। वाइल कोई ऐसा भी हो सकता है जिसको सिटी की सिटी में लोग नहीं जानते। Sir why? All of them have studied from the same books, all of them have given the same exams, all of them have cleared the same exams. सभी को degree same college same batch सब कुछ सेम करके मिली है। Then how come one person is you know at the top of the world while other no one knows? Reason is very simple, it's an art. हर एक का नॉलेज, हर एक का टैलेंट और हर एक का यू नो फ्यूचर सेम नहीं हो सकता। मैं लॉयर्स का आपको एग्जाम्पल दे रहा था, कुछ लॉयर सुप्रीम कोर्ट तक चले जाते हैं लड़ने के लिए, एकदम मतलब उनको जजेस पहचानते हैं कि अरे ये तो इतने बड़े लॉयर है। वाइल ऐसे कई और लॉयर्स है बेचारे जिनको जो बेचारे बाहर बैठे होते हैं कोर्ट के बाहर की भाई कुछ काम आज मिल जाए।
सो, जब ये सेम बुक पढ़ के सेम डिग्री मिल रही है, सेम एग्जाम पास करके, then why there is a difference? Because it's an art. हाँ हाँ सुव्रांशु भाई, मेरे को लगा ही कि तुम कब मेरी तारीफ कर दोगे। थैंक यू सो मच मंडल, बहुत ज्यादा आभारी है, थैंक यू सो मच, है ना। तो हाँ मतलब लॉ तो सबको आता है, लेकिन सब उस तरह से नहीं पढ़ा सकते जैसे आदर्श जोशी सर पढ़ाते हैं ना। अभी इकोनॉमिक्स का भी सर ट्राई कर रहे हैं। तो it's an art. Therefore, practical application of rules and principles to attain the set objective is an art, and not everyone will be able to get it. Then use of theory of market and private enterprises. Business economics largely uses the theories of market कि कौन से टाइप के मार्केट में कैसा परफॉर्मेंस होगा। It also, uh, you know, uh, largely depend on uses private enterprise के theories. Then it uses theory of the firm and resource allocation in the backdrop of a private enterprise economy. इन सारे थियोरीज को हम आगे जाके पढ़ने वाले हैं। मैं फिर से बता दूं, अब अगर आपको लग रहा होगा सर ऐसे बहुत सारी कंसेप्ट इसमें आई है जो आप डिटेल में नहीं बता रहे हो, उन सब चीज़ों को जैसे जैसे वक्त रहेगा हम डिटेल में पढ़ेंगे। आगे आए वो थियरीज डिटेल में आने वाली है। ये यूनिट जब आप लास्ट में गो थ्रू करेंगे तो आपको ज़्यादा बेटर एक्सप्लेनेशन इसका समझेगा। Then it is pragmatic in approach. अब प्रैग्मेटिक का ना आप पहले एक बार डिक्शनरी मीनिंग देखो। It is, it has everything with respect to you know कि इसका अर्थ मतलब प्रैक्टिकल uh, अप्रोच है इस। तो प्रैग्मेटिक के लिए आप इसको लिखना, उसका डिक्शनरी में मीनिंग ही दिया है प्रैक्टिकल। देखो आपको नहीं दिख रहा है, ओके, इसका डिक्शनरी मीनिंग है प्रैक्टिकल, आप उसके नीचे लिख दो practical. So basically dealing with things sensibly and realistically in a way that is based on practical rather than theoretical considerations. Theoretically क्या होना चाहिए वो सब अलग बात है, अभी जो सिचुएशन मेरे सामने है उसमें practically what I should do, ये टाइप का जो थिंकिंग होता है इसे प्रैग्मेटिक अप्रोच कहते हैं। कि थियोरीज को साइड में रखते हुए रियल वर्ल्ड सिचुएशन को समझना और प्रैक्टिकली उसको सॉल्व करना, इसे प्रैग्मेटिक अप्रोच कहते हैं। So it is practical in nature. क्या कहेंगे? It is practical in nature. Theories को साइड रख के, मैंने कहा ना it's more about application of those theories, right? So while application, while applying those theories, हम हमको ऐसा फील हो सकता है कि यार ये थियोरी इस सिचुएशन पे नहीं बैठ रही, तो थियोरी को जाने दो, इस रियल वर्ल्ड सिचुएशन को समझो और उसको प्रैग्मेटिक व्यू से देखो और उसको फिर सॉल्व करने की कोशिश करो। So micro economic is abstract and is purely theoretical and analyzes economic phenomena under unrealistic assumptions. In contrast, business economics is pragmatic in its approach as it tackles practical problems which the firm faces in the real world. तो ये भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाएगा इकोनॉमिक्स और बिजनेस इकोनॉमिक्स के अंदर।
Then interdisciplinary. Business economic is interdisciplinary in nature. Interdisciplinary मतलब हमें बहुत सारी जगहों से मदद लेनी पड़ती है, हमें अलग-अलग टूल्स मिलते हैं from maths, operation research, management theories, accounting, marketing, finance, statistics and econometrics. हम बहुत सारे अलग-अलग जगहों से टूल्स एंड थ्योरीज को बोरो करते हैं, उनकी हेल्प लेते हैं, उनका सपोर्ट लेते हैं, एंड then हम लोग हमारे एप्लीकेशन में जाते हैं। And it is normative in nature. Again अगर आप मुझे कहेंगे sir what do you mean by normative, normative का मतलब होता है किसी नॉर्म या किसी स्टैंडर्ड से जनरेट होना। देखो economics even though it is an art, but don't forget it is a science. तो basically there will be set of rules that you must follow, there will be norms, there will be standards that you must follow, fulfil. तो जनरल, जनरली जो बिजनेस इकोनॉमिक्स है वो नॉर्मेटिव है, मतलब it is based on those forms, based on those norms, based on standards. So establishing और relating to और deriving from a standard और नॉर्म स्पेशली ऑफ बिहेवियर। ठीक है, इसके आप लिखेंगे एस्टैब्लिशिंग, आप इसका नॉर्मेटिव का वहां पर एक मीनिंग लिख लेंगे। ठीक है, it is deriving from a standard or norm, deriving from a standard or a norm. So economic theory has developed along two lines, positive and normative. Positive, जिसे हम pure science मानते हैं, analyzes the cause and effect relationship between variables in the objective and scientific manner, but it does not involve any value judgment. क्या करने से क्या होता है, इसे कहते हैं कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। ठीक है, अब same effect, same effect can be generated by two different steps. उन दोनों में से कौन सा अच्छा, ये सोचने का काम पॉजिटिव में नहीं आता। Positive is very simple, straight forward, pure science है, ये करने से ये होता है, अच्छा होता है बुरा होता है नहीं पता। वैल्यू जजमेंट का काम हमें नहीं आता। क्या करने से क्या होएगा मैं ये बता सकता हूं, वो अच्छा होगा कि बुरा होगा ये आप हमें मत पूछो, हमें नहीं पता। वैल्यू जजमेंट का यहां पे कुछ नहीं है। So basically in other words it states what is of the state of affairs and not what ought to be. क्या है मैं आपको बता रहा हूं, क्या होना चाहिए मुझे नहीं मालूम।
In other words, it is descriptive in nature in the sense that it describes the economic behavior of individual or society without prescriptions about desirability or otherwise of such behavior. वो ऐसा बिहेव करता है, ऐसा होने से हमारे प्रोडक्ट पे ये असर होता है। क्यों होता है? I don't care. अगर आप उसके क्यों में ही नहीं जा रहे हैं तो how are you going to solve that problem in real world? So आप समझ रहे हो, अगर बिजनेस इकोनॉमिक्स आप बोल रहे हो कि it's the application of economic theories in the real life business situations, और अगर आप उसमें एक पॉजिटिव अप्रोच लेके बैठे हो जहां पर आप क्या है उसको बस वैसे ही देख रहे हो, वो क्यों है उसको सोचने की अगर आप जिल्लत नहीं उठा रहे, how are you going to solve this practical problems? It is impossible for you to solve. अगर आप उनके पीछे के रीजंस को समझने की कोशिश ही नहीं करोगे तो कैसे सॉल्व करोगे? And therefore this is not going to work. तो क्या काम करेगा, अब मैं आपको बताता हूं क्या काम करेगा। As against this, normative science involves value judgments. It is prescriptive in nature and suggests what should be a particular course of action under the given circumstances. Welfare considerations are embedded in the normative science. क्या है क्यों है बाद में, अभी जो सिचुएशन है वो गलत है, उसमें ये हमारे लिए नेगेटिव पॉइंट्स है, ये हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट्स है, इसमें हम ये कर सकते हैं ताकि ये पॉजिटिव हो। ये जो आप करेक्टिव एक्शन ले रहे हो ना, ये नॉर्मेटिव में आता है, because यहां पर आप वैल्यू जजमेंट ला रहे हो, क्या है क्यों है नहीं, क्या होना चाहिए और वहां तक हम कैसे पहुंच सकते हैं उसके बारे में आप सोच रहे हो। सो बेसिकली जहां पॉजिटिव एंड होता है ना, वहां नॉर्मेटिव स्टार्ट होता है। पॉजिटिव तो आपको आके बता दे रहा है सर ऐसा ऐसा था इसलिए ये हो गया, मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। अब व्हाट्स नेक्स्ट, वहां पर normative comes into the picture कि अभी ये सिचुएशन है, हमारा टारगेट ये सिचुएशन है, अब what are the steps we need to take to reach to this target. समझ रहे हो, ये है business economics. So business economics is generally normative और prescriptive in nature. It suggests the application of economic principle with regards to policy formulation. क्या पॉलिसीज बनाओगे तो आप डिजायर्ड रिजल्ट तक पहुंचोगे, क्या डिसीजंस लोगे तो आप डिजायर्ड रिजल्ट तक पहुंचोगे, क्या फ्यूचर प्लानिंग आपको करनी पड़ेगी डिजायर्ड रिजल्ट्स तक पहुंचने के लिए। However, if the firm are to establish valid decision rules, they must thoroughly understand their environment. This requires the study of positive or descriptive economic theory, and thus business economic combines the essential of normative and positive economic theory, the emphasis being more on the former than the latter. तो हमारा I know कि यहां से यहां जाने के लिए जो स्टेप्स लेना है उसमें हमें यह भी पता होना चाहिए था कि यहां तक हम आए कैसे।
हो सकता है ना यही गलती हम दोबारा रिपीट कर दे। एंड देयरफॉर बिजनेस इकोनॉमिक्स में हम पॉजिटिव अप्रोच को भी देखते हैं, उससे सीखते हैं, बट वहां पर हम हमारी स्टडी को रोक नहीं देते। उसके बाद हम एप्लीकेशन शुरू करते हैं और उसके लिए हम नॉर्मेटिव अप्रोच यूज करते हैं, जो हमें फ्यूचर प्लानिंग, जो हमें, अ, फ्यूचर स्टेप्स बताता है to reach our goal. But the more focused is on normative than positive, because positive will only give you cause and effect relationship, normative will also suggest you measures that you should take to improve the situation. So what is the scope of business economics? The scope of business economics is of course quite wide. It covers most of the practical problems a manager or a firm faces. There are two categories of business issues to which economic theories can be directly applied. Number one, internal issues or operational issues, and number two, external issues or environmental issues. अब आप लोग इतना तो नॉलेज आपको आ चुका है कि आप बता सकते हो कि ये जो इंटरनल इश्यूज है या जो ऑपरेशनल इश्यूज है, इन्हें आप कैसे सॉल्व करोगे, कौन से थियोरी से सॉल्व करोगे, माइक्रो या मैक्रो। ये आपके खुद के अपने कंपनी के इश्यूज है, आपके इंडिविजुअल इश्यूज है, आपके फर्म का इशू है, आपके कंपनी का ऑपरेशनल इशू है। सर इसके लिए, क्योंकि ये हमारा रिलेटेड, हमसे रिलेटेड इशू है, हमें माइक्रो इकोनॉमिक थियोरीज का इस्तेमाल करना पड़ेगा। Why? Because it relates to only me and my business. On the other hand, जो ये एक्सटर्नल इश्यूज है, ये जो एनवायरमेंटल इश्यूज है, these are not entirely because of me, and therefore यहां पे इसको सॉल्व करने के लिए मैक्रो इकोनॉमिक थ्योरीज लगेगी। Do you agree और नॉट? जो चीज हमसे रिलेटेड है, इंटरनल है, ऑपरेशनल है, वो तो हम खुद ही सॉल्व कर सकते हैं ना, उसके लिए हमें किसी और की जरूरत नहीं है। माइक्रो इकोनॉमिक थ्योरीज लगाएंगे और सॉल्व करेंगे यार। बट जो चीजें हमारे स्कोप के बियॉन्ड है, एक्सटर्नल है, एनवायरमेंटल है, उसके लिए हमें क्या लगाना पड़ेगा? हमें उसके लिए लगाना पड़ेगा macro economic theories. Okay, now let's see both micro economics applied to internal and then we will see macro economics applied to external. ठीक है, ये दोनों कंडीशंस देख लेते हैं ताकि हमको समझ में आए कि क्या इश्यूज होते हैं और उसको कैसे सॉल्व करना है। So number one, micro economic theories applied to internal और operational issues. Operational issues includes all those issues that arise within the organization and fall within the purview of control of management. For example, आपके रॉ मटेरियल खराब हो गए, ये आपका अकेले का पर्सनल प्रॉब्लम है। आपने बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल स्टोर कर लिया जितना नहीं करना चाहिए था। समझ में आ रहा है? It has nothing to do with macro economics, it has everything to do with micro economics. अगर आपने एडिक्वेट <clears throat> स्टॉक रखा होता, अगर आपने एडिक्वेट प्रोडक्शन प्लानिंग की होती, अगर आपने एडिक्वेट, अ, परचेजिंग डिसीजंस की, डिसीजन मेकिंग की होती, तो ये सिचुएशन नहीं आती। And therefore we need some micro economic, uh, you know theories to solve this problem for the future. They fall within the purview of management. These issues are internal in nature. Issue relates to the, uh, you know related to choice of business and its size, product decisions, technology, factor combination, pricing, sales promotion, financing, management of investment, inventory, इन सबसे रिलेटेड इश्यूज है। ठीक है। The following microeconomic theories deal with most of these issues. Number one, demand and analysis forecasting. तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स उसने ऊपर बताए और उसके बहुत सारे सॉल्यूशन बताए। ये जो आप देख रहे हो ये माइक्रो इकोनॉमिक थ्योरीज है। तो पहला थियरी आ रहा है डिमांड एनालिसिस एंड फोरकास्टिंग का, दूसरा है production and cost analysis, inventory management, market structure and pricing policy, risk and uncertainty analysis, profit analysis, theory of capital and investment decisions, resource allocation. ये सारे थियरीज को इस्तेमाल करके आप ये माइक्रो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। सर कैसे? Let's find out. सबसे पहला थियरी आपको दिया है demand analysis and forecasting. Demand analysis pertains to the behavior of consumers in the market. It studies the nature of consumer preferences and the effect of changes in the determinants of demand, such as price of the commodity. Sir, how will price change the determinant of demand? क्या बात कर रहे हो? से फॉर एग्जाम्पल एक प्रोडक्ट अवेलेबल है मार्केट में 600 रुपए का, अगर मैं उसकी प्राइस सडनली 400 कर दूं, don't you think the demand will increase? क्या लगता है? से फॉर एग्जाम्पल आज अगर आपको आईफोन 15 मैं 60,000 में बेच दे दूं या चालीस पचास हजार में दे दूं, will you be ready to purchase? कौन कौन परचेस करना चाहेगा 50,000 में आईफोन 15? जरा बताना। हाँ बताओ जरा, आओ। हाँ जी, किसको लेने का है 50,000 में आईफोन 15? अरे chat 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 guys and girls, लेने का है कि नहीं लेने का है? देखो ऑफर एंड हो जाएगा फिर मत बोलना, ऑफर दिया है मैंने इधर। यस, इनडायरेक्ट रिलेशनशिप आ गया ना। हाँ, 5,000 में इतना भी ज्यादा बेटा इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूं मैं, इतना भी ऐसे नॉन इकोनॉमिकल डिसीजन नहीं लूंगा मैं। <laughs> बिल्कुल करेक्ट है। तो आपको समझ में आया कि जैसे प्राइस ऑफ कमोडिटी कम या ज्यादा हो रही है, डिमांड चेंज हो रही है।
मुझे बताओ, अगर कंज्यूमर का इनकम बढ़ गया, आप पहले कमा रहे थे बीस हजार रुपए महीना, तो आप आईफोन लेने का सोच नहीं सकते थे। अब आप अगर सडनली एक लाख रुपए महीना कमाने लगे हो, क्या अब आप आईफोन अफोर्ड कर सकोगे? यस। अब आप अश्योर्ड हो, आपको हर महीना एक लाख रुपए आ रहा है। तो आप देख रहे हो कैसे कंज्यूमर की इनकम बढ़ी तो उसकी प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ी। Then price of related commodities, sir ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब आप देखना सर, आज से दो चार साल पहले अगर मैं एसी लेने जाता था या तो मुझे रियलाइज होता था कि रेट वर थर्टी थाउजेंड, एक पच्चीस से तीस हजार के रेंज में आ जाते थे। आज अगर आप एसी लेने जाओगे forty to fifty bare minimum pay करना है, क्योंकि ये रिलेटेड प्रोडक्ट एक्सपेंसिव हो गए, जो चीपर कूलर वाले ऑप्शंस है उनकी डिमांड बढ़ गई। क्यों? क्योंकि लोग सोच रहे हैं इससे अच्छा दस हजार के दो कूलर लो, दोनों तरफ से फुल जोश में चलाओ, एसी की जरूरत नहीं है। रिलेटेड कमोडिटी के प्राइस चेंज होने की वजह से आपके कमोडिटी का भी डिमांड ऊपर और नीचे हो सकता है। समझ में आ रहा है? नेक्स्ट, कंज्यूमर टेस्ट। ये तो भाई इसको आप नहीं ब्रेक कर सकते, है ना। अगर कंज्यूमर को आपका प्रोडक्ट पसंद है तो वो लेगा, और नहीं पसंद है तो नहीं लेगा। अगर उसके टेस्ट में चेंज हो रहा है उसकी डिमांड में चेंज होगा, उसके प्रेफरेंसेस में चेंज हो रहा है उसकी डिमांड में चेंज होगा, सीधी बात। Now, demand forecasting is a technique of predicting future demands for goods and services on the basis of the past behavior of factors which affect demand. Accurate forecasting is essential for a firm to enable it to produce the required quantities at the right time and to arrange well in advance for the various factors of production. For example, अब अगर आपको पता है एग्जैक्टली अगर आपके पास पॉलिसीज है जिसका इस्तेमाल करके आप अच्छे से डिमांड फोरकास्टिंग कर सकते हो। नाउ अगर आप अच्छे से डिमांड फोरकास्टिंग कर पा, कर सकते हो तो आप अच्छे से प्रोडक्शन भी प्लानिंग कर सकते हो। फिर आप एडवांस में raw material, labour, machine, equipment, building ready रख सकते हो। So business economic provides the manager with the scientific tool which assist him in forecasting demand. अब बोलो ये थियरी काम की है कि नहीं? बहुत सारे प्रॉब्लम्स एक कंपनी के ये एक थियरी सॉल्व कर दे रही है, डिमांड फोरकास्टिंग। फिर है production and cost analysis. Now production theory explains the relationship between inputs and outputs, ठीक है। Better the input better will be output, ये कॉमन सेंस है, ठीक है। A business economist has to decide on the optimum size of output given the objectives of the firm. आपको कैसे पता चलेगा आउटपुट? By demand forecasting. एक बार डिमांड पता चल गई तो आपको एग्जैक्टली पता है कितना प्रोडक्शन करना है। अगर आपको प्रोडक्शन पता है तो आपको आउटपुट पता है, अब आपको आउटपुट पता है तो आपको इनपुट पता है। And that is how reverse calculation a business does.
Now he has also to ensure that firm is not incurring undue cost. बहुत ज्यादा रॉ मटेरियल लाके आपने अपने फैक्ट्री में रख दिया, अब आप अननेसेसरी आपको गोडाउन रेंट पे लेना पड़ रहा है। बहुत ज्यादा प्रोडक्शन करके आपने रख लिया, अब अननेसेसरी गोडाउन का रेंट देना पड़ रहा है, मूवमेंट लॉजिस्टिक्स में एक्सपेंडिचर बढ़ गया, ठीक है। सो अनड्यू कॉस्ट बढ़ जाती है अगर आप यहां प्लानिंग ना करो। Production analysis enables the firm to decide on the choice of appropriate technology and selection of the least cost. अब ये लीस्ट कॉस्ट इनपुट मिक्स क्या होता है? आपको आपका आउटपुट पता है, अब कितने कम से कम इनपुट में आप वो आउटपुट निकाल सकते हो, आपका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा। जितना ज्यादा इनपुट लोगे उतना ज्यादा कॉस्ट बढ़ेगा और आपका प्रॉफिट मार्जिन कम होगा। तो आपको लीस्ट कॉस्ट वाला इनपुट मिक्स सिलेक्ट करना है ताकि आप टेक्निकली एफिशिएंट वे में अपने आउटपुट प्रोड्यूस कर सको given your inputs. Now cost analysis enables the firm to recognize the behavior of cost when variables such as output, time period and size of the plant change. Sir, cost actually multiple तरह की होती है, फिक्स्ड कॉस्ट होती है, वेरिएबल कॉस्ट होती है। एक कॉस्ट लेते हैं वेरिएबल। अगर मुझे पता है कि एक आउट, फिनिश गुड आउट बनाने के लिए मुझे पांच किलो रॉ मटेरियल लगेगा, तो मैं अब दो फिनिश गुड बनाऊंगा तो मुझे दस किलो लगेगा, तीन बनाऊंगा पंद्रह किलो लगेगा, चार बनाऊंगा बीस किलो लगेगा, and this will go always hand in hand. मैं ऐसा नहीं कर सकता कि मैं हजार बनाऊं चाहे बीस हजार बनाऊं, मेरे को पांच किलो का रॉ मटेरियल पर प्रोडक्ट लगना ही लगना है, I can't change. But fixed cost on the other hand it will change. अगर मेरा रेंट है, जो मुझे फैक्ट्री का रेंट भरना पड़ रहा है, वो रेंट फिक्स है, फॉर एग्जाम्पल वन लाख रुपीज पर मंथ। अब मैं वो एक महीने में एक प्रोडक्ट बनाऊं या उसी एक महीने में मैं हजार प्रोडक्ट बनाऊं, मेरा जो ये रेंट का कॉस्ट है ये उन सारे प्रोडक्ट्स में डिवाइड होने वाला है। Higher the production, lower will be the fixed cost. ध्यान से देखना, higher the production, lower will be the fixed cost per product. Why? Because मेरा फिक्स्ड कॉस्ट फिक्स था, इसीलिए उसको फिक्स्ड कॉस्ट कहते हैं, one lakh rupees a month. But जो मैंने प्रोडक्शन किया है वो बढ़ता जा रहा है, और क्योंकि प्रोडक्शन बढ़ रहा है फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट घट रहा है। Sir variable cost per unit घटेगा क्या? It will remain the same. क्यों? क्योंकि मुझे उतना वेरिएबल प्रोडक्ट तो लगने वाला है बनाने के लिए। तो time period, output, size of the plant, इन सब पे आपका कॉस्ट निर्भर करता है। The firm will be able to identify the way to maximize profit by producing the desired level of output at the minimum possible cost. अब आपको ये देखना है कि आप मैक्सिमम बोलते ना, कैसे आप अपने डिजायर्ड लेवल ऑफ आउटपुट पे आ सकते हो with the minimum possible cost.
फिर आता है इन्वेंट्री मैनेजमेंट। इसके बारे में मैंने आपको थोड़ा हिंट दिया था। Inventory management theory pertains to the rules that firms can you can be used to minimize the cost associated with maintaining the inventory in the form of work in progress, raw material and even finished goods. Too much of anything is bad. Even too much of inventory is bad. Why? क्या करूं मैं बहुत सारे रॉ मटेरियल का अगर मुझ, मेरे पास प्रोडक्शन कैपेसिटी नहीं है? क्या करूं मैं बहुत सारे फिनिश गुड्स का अगर कोई परचेस करने वाला ही नहीं है? सो ऑप्टिमम रॉ मटेरियल मेरे पास होना चाहिए। उसके लिए एक जस्ट इन टाइम करके कंसेप्ट आता है जिसको आप यूज कर सकते हो। जस्ट इन टाइम कंसेप्ट क्या बोलता है? जैसे ही रॉ मटेरियल मेरे ऑर्गेनाइजेशन में खत्म होने वाला रहेगा, रीऑर्डर लेवल जैसे ही आता है, इमीडिएटली नया ऑर्डर फैक्ट्री में आ जाना चाहिए, नया रॉ मटेरियल फैक्ट्री में आ जाना चाहिए। ना ज्यादा ना कम, ना पहले ना बाद में, जस्ट इन टाइम। जैसे ही एग्जिस्टिंग खत्म होने वाला है, नया बैच आके उसको कंटिन्यू कर रहा है। ये होता है ऑप्टिमल इन्वेंट्री मैनेजमेंट। मुझे एक भी एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल अपने पास फालतू में स्टोर करके नहीं रखना पड़ा। Same with work in progress and same with finish goods. जब रिक्वायरमेंट है तभी फिनिश गुड्स रेडी होने चाहिए, ना बहुत पहले और ना ही बाद में, ना बहुत ज्यादा इन क्वांटिटी ना बहुत कम। That my friend is inventory management. Inventory policies affect the profitability of the firm. Business economist use method such as ABC analysis. ABC analysis बोलते हो अपना पूरा डिटेल इन डेप्थ एनालिसिस करने का, आप काय में अच्छे हो काय में बुरे हो। Then simple simulation. Sir simulations क्या होता है? आप लोग टेस्ट डेटा को सिमुलेट करते हो। सिमुलेशन का मतलब होता है इमेजिनरी। आप क्या करते हो, एक चार्ट बनाते हो, एक इमेजिनरी चार्ट बनाते हो कि इतना इतना समझ लो हमको डिमांड आएगा। एक सिमुल आपने लास्ट दस साल का, लास्ट एक साल का आपने देखा और लास्ट एक साल के हिसाब से अपना अगला सिमुलेशन आपने बना लिया। अब आप उसको एनालाइज करते हो, कितना बचेगा, कितना बिकेगा, कितना डे, डे एंड का इन्वेंट्री बच गया, कितना वेस्ट हुआ, एंड अकॉर्डिंगली एक आप स्ट्रेटेजी और प्लान बना लेते हो कौन से दिन पे कितना मैन्युफैक्चर करने का। ना वो सिमुलेशंस की वजह से आप ज्यादा ओवर कभी नहीं बनाते एंड जितना जरूरी उतना ही बनाते हैं। एक्चुअल आपका इन्वेंट्री लॉस कम हो जाता है। तो सिमुलेट करना मतलब फेक डेटा को प्रोसेस करना, एक, एक uh, बोलते हैं ना कि इमेजिनरी डेटा लेकर उसको प्रोसेस करना, जो आपका पहले का हिस्टोरिकल डेटा है उसको भी आप सिमुलेट कर सकते हो और उसको बार बार इटरेटिवली रन करते रहने का to find out what the optimum quantity should be.
देन आप मैथमेटिकल मॉडल्स यूज कर सकते हैं, है ना, to maintain the optimum stock of inventories. तो ये सारी थियरीज इन्वेंट्री मैनेजमेंट में आती है। Then market structure and pricing policy. Analysis of structure of the market provides information about the nature and extent of competition which the firm has to face. Perfect competition है, monopoly है, oligopoly है, समझ में आएगा। This helps in determining the degree of market power, that is the ability to determine prices which the firm commands and the strategies to be followed in the market management under the given competitive condition, such as product design, marketing. Price theory explains how prices are determined under different kinds of market conditions and assist the firm in framing suitable pricing policies. कई मार्केट, मतलब अगर आप मोनोपोली का देखो तो they are free to decide their own prices, लेकिन परफेक्ट कंपटीशन में आप प्राइजेस के साथ नहीं छेड़ कर सकते। क्यों? क्योंकि 50 और लोग बैठे हैं सेम प्रोडक्ट सेम प्राइस में बेच रहे हैं, then why will a customer purchase your product which is actually expensive? Logic नहीं है ना। एग्जैक्टली। सो आप समझ रहे हो, आपको देखना है आप कौन से मार्केट में उतर रहे हो, फिर आपको पता चलेगा आपके पास एबिलिटी है भी या नहीं। अगर एबिलिटी है तो फिर आप अपने हिसाब से प्राइसिंग पॉलिसी सेट कर सकते हो, और अगर नहीं है तो प्राइस तो सेट होगा, अब आप सिर्फ और सिर्फ अपने कॉस्ट रिडक्शन पे ध्यान दो ताकि आप बीच में प्रॉफिट कमा सको। Then finally comes resource allocation. Business economics with the help of advanced tools such as linear programming enables the firm to arrive at the best course of action for optimum utilization of available resources. कितने रिसोर्सेज कब कहां कैसे लगाए ताकि उसका बेस्ट ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो सके। एक एम्प्लॉय है, वो आपके घर में बैठ के बर्तन भी धो सकता है और आपके फैक्ट्री में वो प्रोडक्ट को लेबलिंग भी कर सकता है, बट उसका ज़्यादा बेटर यूटिलाइजेशन कहाँ है आप सोचिए। रिसोर्स अलोकेशन के अंदर ये भी कवर होता है। Theory of capital and investment decisions. For maximizing its profit, the firm has to carefully evaluate its investment decisions and carry out sensible policy of capital allocation. पैसा सबके पास है, आप बैंक से लेके आओगे, इन्वेस्टर से लेके आओगे, इन मेंबर से लेकर आओगे, तो पैसा लगाएंगे कहाँ? कितना इंडस्ट्री में डालोगे, कितना स्टॉक में डालोगे, कितना इन्वेंट्री मैनेजमेंट, कितना मैनेजमेंट, कितना सैलरी, कितना रेंट, ये कौन सोचेगा? तो इसके लिए कैपिटल एंड इन्वेस्टमेंट डिसीजंस में आप आओगे। Theories related to capital investment provide scientific criteria for choice of investment projects and in assessment of efficiency of capital. Besides, economic supports uh, decision making on allocation of scarce capital among competing uses of funds. तो आपके पास जो पैसा है उसको बेस्ट पॉसिबल कहाँ यूज कर सकते हो, ये आपको ये थियोरी से पता चल जाएगा।
Then comes profit analysis. Profits are most often uncertain. Why? Because due to changing price, change in market condition. Profit theory guides the firm in the measurement and management of profit under conditions of uncertainty. यानी वर्स्ट केस सिनेरियो भाई इतना तो प्रॉफिट हम कमा लेंगे, वर्स्ट केस, एकदम वर्स्ट केस सिनेरियो इतना प्रॉफिट हम कमा लेंगे, दैट इज प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस। आपका थोड़ा सा भी रॉ मटेरियल का कॉस्ट इंक्रीज होता है ना, आपका ओवरऑल प्रॉफिट कम हो जाता है। थोड़ा सा, मैं बता रहा हूं आपको, एक गलत फैसला और आपका पूरा प्रॉफिट उसमें हैम्पर हो जाता है। सेल्स रिटर्न प्रॉफिट हैम्पर करते हैं, after sale services profit hamper करते हैं, वारंटी कॉस्ट प्रॉफिट हैम्पर करते हैं। ठीक, क्या होता है, कुछ कॉस्ट हम लोग प्री डिटरमाइन करके चल रहे हैं, उसके हिसाब से हम प्रॉफिटेबिलिटी निकाल रहे हैं। But what about uncertain expenditures, what about uncertain costs, उसका तो आपने सोचा ही नहीं, और वो तो आ सकते हैं, कभी भी आ सकते हैं, कितने भी आ सकते हैं। How are you going to account for that? तो प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस में वो अनसर्टेनिटी में भी कितना प्रॉफिट आप कमा सकते हो वो कैलकुलेट करके आपको देगा। So profit analysis also immensely useful for future profit planning. Now whenever you go and you know you approach कि भाई बैंक के पास जाके लोन लेते हैं, बैंक आपसे आपका सिर्फ हिस्टोरिकल डेटा मांगता है क्या? बैंक आपसे आपको प्रोजेक्शन भी बनाने बोलता है। How will you show a projected profit when so many uncertainties can happen in the going forward in the years? Profitability analysis. तो आगे वाले को भी पता है कि ये सर्टन नहीं है, this is based on a lot of assumptions, but जितने रियलिस्टिक assumptions होंगे उतना वो प्रोजेक्शन क्लोज टू रियलिटी रहेगा, and based on that the bank will either be interested in giving you loan और the bank may reject your application. So basically it's like that. कोई बात नहीं रामू भाई, I am extremely sorry to not being able to satisfy you. You may choose to go for other classes, है ना? Thank you so much. Next, risk and uncertainty analysis. जैसे हम बात कर रहे थे, profit is based on uncertainty, correct? अब अनसर्टेनिटी आती है रिस्क की वजह से। बहुत सारे रिस्क हम पे एप्लीकेबल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सर हमारे फैक्ट्री में आग लग गई, सर आग तो लग सकती है ना, आग का क्या है, अर्थक्वेक आ सकता है। रिस्क फैक्टर्स तो बहुत सारे हैं और उसकी वजह से हमारा अल्टीमेटली प्रॉफिट गिरेगा। So business firms they generally operate under conditions of risk and uncertainty. अच्छा, ये तो सिर्फ चलो मैंने ऐसे आपको लग रहा है कि अर्थक्वेक और ये इतने फ्रीक्वेंटली नहीं आते। सबसे basic risk, my business will not work, my product will not sell. ये तो रिस्क हर बिजनेसमैन ये रिस्क लेकर चल रहा है। Every production that is made वो ये रिस्क लेकर ही चल रहा है, व्हाट इफ ये प्रोडक्ट बिका नहीं तो।
तो आप देखेंगे बिजनेसमैन तो ये भी कहता है higher the risk higher will be the return, करता है कि नहीं? तो कोई भी बिजनेस रिस्क फ्री नहीं है भाई, हर बिजनेस रिस्क के साथ चल रहा है, अनसर्टेनिटी को ध्यान में रखते हुए चल रहा है। Now analysis of risk and uncertainties helps the business firm in arriving at efficient decisions and formulating plans on the basis of past data, current information and future predictions. No matter what, देखो एक बात हमेशा याद रखना, ये थ्योरीज है, ठीक है, कहीं पर भी आपको अश्योरेंस नहीं मिलेगा, कहीं पर भी अश्योरेंस नहीं मिलेगा कि भैया ये हमने थ्योरी लगा ली है तो अब कोई भी अनसर्टेनिटी आए हमारा बिजनेस चलेगा। अगर ऐसा होता तो ये हजारों लाखों इकोनॉमिक थियरीज धरे के धरी रहेगी जब कोविड आया। इनमें से कौन सी इकोनॉमिक थियरी चली? हाँ, स-, कितने बिजनेसेस बंद हुए? तो sometime you may face a situation which is not, you know, which, which you can not solve using the theories. So ये थ्योरीज कुछ जगहों पे काम आ सकती है, वेरास ऐसे कई और सिचुएशन हो सकते हैं जहां पर ये थियरीज का कुछ भी नहीं आप नहीं कर सकते, ये सिचुएशन इतनी बुरी हो जाती। So these are all the theories जो माइक्रो इकोनॉमिक इश्यूज सॉल्व करने के लिए आप यूज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आपको लग रहा है कि प्रोडक्शन के रिलेटेड मुझे टेंशन है, आपको लग रहा है technology factor, pricing, sales promotion, finance या मैनेजमेंट का टेंशन है, आप इन पॉलिसीज को यूज करो। डिमांड फोरकास्टिंग, जहां पर आपको पता चलता है कि कितना प्रोडक्शन मैंने करना चाहिए। फिर आपके पास रहेगा प्रोडक्शन एंड कॉस्ट एनालिसिस, आपको पता चलेगा कितना प्रोड्यूस करना और किस कॉस्ट पे प्रोड्यूस करना है। Inventory management, just so that you can reduce the overall cost. Market structure and pricing policy, क्या मैं इस मार्केट में कैपेबल हूं खुद का प्राइस सेट करने या मुझे चुपचाप से दूसरों का प्राइस उठाकर यूज करना है और कॉस्ट अपनी रिड्यूस करने का ट्राई करना है। रिसोर्स अलोकेशन, मेरे पास कितना रिसोर्स है, मेरे को कितना चाहिए वो नहीं <laughs> चाहिए तो क्या चाहिए, तो अनलिमिटेड है। कोई भी कंपनी सोचे कि मेरे पास 50 फैक्ट्रीज हो, 50 फैक्ट्री में 500 एम्प्लॉयज हो, 500 एम्प्लॉय हजारों प्रोडक्ट क्रिएट करे, उन हजारों प्रोडक्ट को बेच के मैं और 50 फैक्ट्री खरीदूं। अरे ये अंडा और मुर्गी वाला कहानी हम सबने सुना है, लेकिन है क्या आपके पास उतने अंडे और उतने मुर्गी? नहीं है। जो रिसोर्स है उसको आप मोस्ट एफिशिएंटली कहां लगा सकते हो। Theory of capital investment, sir पैसा रोकड़ा ये तो सर हमेशा हमेशा ही, अ, मतलब बोलते नहीं, हमेशा शॉर्ट कमिंग रहा है। हमेशा बड़े बड़े कंपनीज भी आईपीओ, एफपीओ, एसपीओ लाते हैं, क्यों? पैसा उनको भी चाहिए। सो सी, एक होता है ना कंसेप्ट बूटस्ट्रैप। बूटस्ट्रैप इज जहां पे फाउंडर्स अपना खुद का पैसा लगा के बिजनेस स्टार्ट करते हैं। आप बूटस्ट्रैपिंग करो, बहुत अच्छी चीज है, लेकिन बूटस्ट्रैपिंग वाला बिजनेस कभी स्केल ही भी नहीं कर सकता। You can't scale a business with bootstrapping. Why? Because of the biggest problem of capital. There will always be limitation on capital.
वही अगर आप सीधा आईपीओ करते, why do companies go for IPO? वो कंपनी में जहां पे 5 लाख, 50 लाख, 20 करोड़, 100 करोड़ का कैपिटल है, वो सडनली 5,000, 15,000, 20,000 करोड़ का कैपिटल आ जाता है उनके पास। अब आप इमेजिन करो लेवल ऑफ स्केलेबिलिटी कितना हो सकता है। So funds, theory of capital, theory of investment decision, this is going to, you know, be extremely important for every organization. Profit analysis and risk and uncertainty analysis, these are all, uh, theories, microeconomic theories, which can help an organization to thrive and be, you know, safeguarded from all these changes. पर of course, जैसे कि मैंने कहा, no organization is working in a vacuum. We have some macroeconomic, uh, you know, theories applied as well, but ये theories आपके business पे नहीं, external environment पे apply होती है। सर, कोरोना में पेट्रोल और मेडिकल और ऑनलाइन बिजनेस की ग्रोथ तो हो गई। यस, हो गई बेटा। और ऐसे और भी बहुत सारे बिजनेसेस है जैसे कंटेंट क्रिएशन जिसकी हो गई, बट ऐसे और बहुत सारे बिजनेसेस है जिनके कोई इकोनॉमिक थियरीज काम नहीं आई। फॉर एग्जाम्पल होटल बंद थी तो बंद थी। <laughs> फॉर एग्जाम्पल आपने देखा ग्रोसरी स्टोर लिमिटेड टाइम के लिए ओपन थे। आप देखना जितने भी ब्रोकिंग फर्म्स हो गई, आ, फिर उसके अलावा नॉर्मल ना आइसक्रीम शॉप्स, नॉर्मल पान ठेले, आप कितने कितने बिजनेसेस को आप बचा पाए। See, at any given situation one person is going to earn. वो तो ऐसा नहीं होगा कि कोई भी, फिर उस केस में तो आ, मतलब आप अगर आप इमेजिन कर रहे हो तो ऐसा कभी नहीं होगा। वैसे ऐसा तभी होगा at the end of everything कि जहां पर सबको पता है कि सब अब कुछ नहीं हो सकता, एंड होने वाला है। That is where everyone will will be at loss. उसमें भी कोई ना कोई प्रॉफिट में रहेगा ही। तो हाँ, मॉल्स, थिएटर्स, बिल्कुल बिल्कुल। There were so many businesses जो लिटरली ठप पड़ गए, वापस उठ के आई ही नहीं कोविड के बाद। आप इमेजिन करना। और बहुत सारे, अभी आपने थिएटर्स का बताया, बहुत सारे लोगों ने अपना बिजनेस करने का तरीका ही बदल डाला। I still remember before Covid a normal ticket was there for 150, 180। आज आप सड़े से सड़े थिएटर का बता दो, आप देख लेना खुद बुक माई शो ओपन करके, now the normal rate is 300 and 400। जब थिएटर्स ओपन हुए थे ना, जब उनको बोला गया था कि आपको एक सीट छोड़ के लोगों को बैठाना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है, उन लोगों ने डिसाइड किया एक थिएटर में कैपेसिटी होती है 150 लोगों की, हम उनसे लेते हैं 200 रुपये, अब हम उसमें सिर्फ 75 लोग बैठा रहे, तो अब हम उनसे कितना लेंगे? तो उन्होंने सीधा सीधा अपना पैसा मल्टीप्लाई करके 2 कर दिया। अब वो 75 लोगों से 400 रुपए देने वाले, उन्होंने लेने लग गए और लोग 400 रुपए देके मूवीज देखने लगे। अब सिचुएशन सही हुई, कोविड के इफेक्ट खत्म हो गए, सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म हट गए।
अब थिएटर में डेढ़ सौ लोग बैठ रहे हैं, बट क्या रेट कम हुए? उनको समझ गया कि अरे people have the paying capacity of 400, then why should I reduce it. आज भी आप सारे प्राइम शोज महंगे ही लेंगे। और ये सब प्राइसिंग डिसीजन है। उनको रियलाइज हुआ कि इधर अगर लोगों की पेइंग कैपेसिटी है तो मैं क्यों ना लूं पैसा। एक आध शो डम जाएगा, एक आध शो में कम लोग रहेंगे, लेकिन मैं बाकी से कितना ज्यादा कमा ले रहा हूं पहले के कंपैरिजन में। ये सब बिजनेस डिसीजन मेकिंग। चलो, macro economic applied to external और एनवायरमेंटल इश्यूज। मैक्रो इकोनॉमिक के लिए हमारे पास आज टाइम नहीं है, एक काम करते हैं, मैक्रो इकोनॉमिक्स को हम कल देखते हैं और इसके डिफरेंस के साथ कल ये यूनिट कंप्लीट करते हैं, है ना। आज क्या है ना, बहुत ज्यादा एक्सटेंड हो जाएगी क्लास, तो कल इसको एंड करते हैं। कल फिर मैं आपको आ, एक मिनट, हाँ कल इसको एंड करते हैं और कल का शॉर्ट सेशन रखेंगे, एक रिवीजन कर लेंगे चैप्टर यूनिट वन का, और मैं आपको कुछ एमसीक्यूज या कुछ क्वेश्चंस पूछ लूंगा जस्ट टू चेक कि सब बराबर आपको आ रहा है या नहीं, है ना। ठीक है क्या भाइयों बहनों, देवियों सज्जनों, चैट करना जरूरी समझोगे? हाँ ठीक है ना, हाँ ठीक होना भी चाहिए। चलो, thank you so much, God bless you all, lots of love. अगर लाइक नहीं ठोका है तो भाई लाइक ठोक देना, बड़ी मेहरबानी होगी आपकी, है ना। तो लाइक ठोक देना। Thank you so much. And yes yes of course उनका प्रॉफिट बढ़ गया और ऐसे कई और बिजनेसेस जिनका प्रॉफिट बाद में बढ़ गया है। हम लोग चर्चा करेंगे, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, बहुत सारे बिजनेसेस और उनकी थियोरीज के बारे में हम बात करेंगे, है ना। चलो, thank you so much guys and girls. Yes Sujal Jain, thank you so much for the support, love you Vivek, Lokesh, Saumya, और कौन है, कौन कौन है फटाफट बताओ। सिद्धांत सकलेचा भाई साहब, थैंक यू सो मच यार, all the love man, thank you so much for the support. कौन कौन है और और कौन कौन है? Thank you so much, thank you, thank you, thank you each and every one of you. Sudarshan, thank you so much, love you bro. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, कल वीक का एंड होगा, यूनिट का भी एंड होगा, then we will start with the next unit. Bye everyone, take care, see ya. Thank you Lokesh.